आज के हमारे खास inspiring इंडियन सीरीज में मेहमान हैं Vivek Bindra सर। तो Vivek Bindra सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
मैं कहा रुकिए जरा, चर्चा शुरू करते हैं।
नहीं उम्र हो गई आपकी।
मत रिवील करवाओ सर, बहुत से लोगों के साथ दिक्कत हो जाए।
अच्छा अच्छा, मैं बताता हूँ, एक कहानी है जो ankit avasthi जी सुनना चाहते हैं, लेकिन एक एक्चुअली वास्तविक कहानी भी है। श्री संदीप माहेश्वरी जी के शो में मैं था, तो मैं वहाँ पे ये बात बोली बोली थी कि
आपने इतना सारा कंटेंट दे दिया है, संदीप माहेश्वरी जी का कंटेंट दे दिया, भाने का कंटेंट दे दिया, क्योंकि भाने पर भी काफ़ी विवाद हुआ है, उन सब पर धीरे धीरे आगे आएंगे।
अच्छा हाँ, कि आर्मी में जाने का बहुत मन होता था, पर एक आर्मी ऑफिसर से मिला, उसने अपनी टी शर्ट ऊपर करी, बताया देखो ये तीन गोलियां लगी हुई हैं, बेकार है, मत जाना, किसी काम का नहीं है।
पेरेंटिंग पर भारतीय सिनेमा में दो फिल्में बनी हैं, एक फिल्म का नाम है थ्री इडियट और एक का नाम है दंगल। दोनों में ही आमिर खान है, दोनों में ही वो बहुत डिफरेंट तरीके के रोल में है।
मैं इसे डिसएग्री करूंगा। अब कोई गाना बजा, यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना। आजकल क्या चल रहा है, आजकल कमाई ज़्यादा कहाँ है, आजकल नौकरी कहाँ ज़्यादा होगी, आजकल कौन सी इंडस्ट्री चल रही है, लेकिन आपके पास हवाई जहाज ही नहीं है, चलाना ही नहीं आएगा आपको, तो फ़ायदा क्या आपका।
कोई ऐसी घटना याद है कठिनाई की?
तो उन्होंने बेल्ट निकाली, मेरे को मारना शुरू किया, वो बहुत मारा, बहुत मारा, बहुत मारा, दो ढाई तीन घंटा तक बेल्ट से मारते रहे, बेल्ट टूट गई। उनको बायकॉट किया गया ना, बुरा भला बोला गया। एक आदमी ज़्यादा अच्छा है, वो ज़्यादा पॉपुलर है।
फाइनेंशियल ईयर 22-23 में आपने लगभग 300 से अधिक करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है।
आपको मैं कहीं बताया नहीं पब्लिक में, आज आपको अपना ड्रीम बताता हूँ जी।
कुछ डॉक्टर्स नाराज हुए थे आपसे,
सोशल मीडिया पे एक जेंटलमैन आए, बड़े पॉपुलर जेंटलमैन हैं, उन्होंने आके बोला दस दिन में एमबीए करा रहा है ये, दस दिन में एमबीबीएस भी करा देगा, ये दस दिन में पीएचडी भी करा देगा, दस दिन में आईएएस ऑफिसर भी बना देगा, ये दस दिन में सब कर देगा, ये तो क्या है, नाटंकी, झूठ, ड्रामा।
उस घटना से आपके जीवन पे क्या असर पड़ा?
कठिन समय में मुझसे कुछ गलती भी हुई,
बार बार जब इस बात को दोहरा रहे हैं कि गलती हुई है करेक्शन करो, कुछ गलती हुई है सही करो।
तो मैं तो कोई भगवान थोड़ी हूँ। जैसी ये तकलीफ़ें आई, कंट्रोवर्सीज आई, हम सारी कंट्रोवर्सी जीत तो गए, लेकिन बहुत सारे अपने दिख गए, बहुत सारे अपने दिख गए मुझे।
हम्म, हम्म। इसी से लेकिन एक जुड़ा सा दूसरा सवाल सर, कि आपको बागेश्वर धाम ने एक बार बताया था, क्या कभी इसका जिक्र करेंगे ऑन कैमरा?
झूठी विद्या है ये, वहाँ कमाई का अड्डा बना रखा है इन्होंने। आपको मेंटली स्टेबल होना है, और तो आप गीता पढ़ना चाहते हैं तो छठा अध्याय लीजिए।
आपने एक समय पर अपना वज़न काफ़ी कम किया था, रिसेंटली हल्का सा गेन दिख रहा है, लेकिन आपसे बात करते हुए पता चला, कोई डायरेक्शन दो ना, मैं खुद भी बहुत परेशान हूँ।
कार्ब्स खाओगे आप, बहुत पराठा खाओ, शाही पनीर अच्छा पराठा खाओ आप, पेट को पचाने में ताकत लेगी, आपको नींद आएगी। कार्ब लेते आपको नींद आएगी।
पीने से याद आया, क्या कभी आपने अल्कोहल लिया?
अभी तो अल्कोहल का एक वीडियो वायरल हुआ था,
हाल ही में एक वीडियो वायरल है हनी सिंह का, जिसमें वो जिक्र कर रहे हैं अपने लिकर हैबिट्स को लेकर। फिर जब उनसे पूछा गया कि आप अभी भी लेते हो, बोले नहीं लेता, लेकिन फिर वो लाइन में बोलते हैं हाँ अभी दो बियर ली थी।
मुझे नहीं पता आपने हनी सिंह का क्वेश्चन क्यों पूछा, पर आपने पूछ लिया। You are a reflection of your audience.
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ankit inspires india पर। लेकिन ये जो शब्द है ना इंस्पायर्स, ये किसी ना किसी को इंस्पिरेशन देने के लिए होता है। लेकिन एक आदमी जिसने यूट्यूब पर मोटिवेशन से ही अपनी पहचान बनाई और आज वो बिजनेस गुरु के नाम से जाने जाते हैं, ऐसे ही आज के हमारे खास inspiring इंडियन सीरीज में मेहमान हैं vivek bindra सर। तो vivek bindra सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो साथियों, ये मच अवेटेड है और इस सेशन को सुनने से पहले मैं आपसे छोटी सी गुजारिश कर लेता हूं, और वो ये है, किसी भी प्रकार की पूर्व धारणा, पश्चात की धारणा, इनसे मुक्त होकर मुक्त कंठ से इस सेशन को सुनते चलिए। और इस सेशन को केवल इसलिए सुनिए क्योंकि हर आदमी की एक कहानी होती है।
हम्म।
सेशन के नाम पर सर ने ना जाने कितनों को फ्री में बाजार का ज्ञान दिया है, ना जाने कितनों को आज घर बैठे एमबीए करना सिखा दिया है, और तो और एमबीए करना नहीं, एमबीए करा दिया है 10 दिवसीय एमबीए कंप्लीट करके। और आजकल एक बहुत बढ़िया मुहिम लेकर आगे निकले हुए हैं। मुहिम है 100 कंपनियों का आईपीओ लाने की। अगर मैं सही हूं तो 100 स्टार्टअप्स का आईपीओ लाने की मुहिम लेकर निकले हैं। तो इनके पास बिजनेस सेंस, लोगों को बिना धन के कैसे व्यापार करना बताया जाए, उसके तो आप महारथी हैं। कि साहब धन नहीं है तो व्यापार करना है, मुझसे सीखिए कि कैसे करना है। आपने मार्केट को, विद्यार्थियों को, लिसनर्स को, एमएसएमई में जो काम करने वाले स्मॉल मीडियम और ये जो मध्यम वर्ग के लोग हैं, इनको सिखाया कि व्यापार कैसे होता है। आज लेकिन इन सबसे परे बात होने वाली है। हम प्रयास करेंगे उन vivek bindra को जानने का जिन्होंने आज जो उपलब्धियां हासिल की हैं, इसके पीछे की कुछ कहानियां हैं। जैसे मैं अक्सर मेरे बारे में कहता हूं कि आप जो मुझे कैमरे पर देख रहे हैं, मैं अक्सर इतना चार्ज नहीं रहता, लेकिन कैमरे पर आपको मेरी वजह से किसी प्रकार की निराशा ना हो, इसलिए उत्साहित रहता हूं। उत्साहित रहता हूं कि आप में से कोई व्यक्ति उस कैमरे के पार बैठा है, ये देखने के लिए कि ankit avasthi जब कुछ बात बोलें, उनकी एनर्जी मुझे किस तरह से रिविटलाइज करेगी। इसी धारणा को लेकर बिंद्रा जी भी बैठते हैं कि जब आप कैमरे के पार इन्हें सुने तो लगे कि एक आदमी है जिसने बीड़ा उठा रखा है कि बस कुछ करना है। और वो जो बस कुछ करना है कि जो एनर्जी है ना, यकीनन मैं कह सकता हूं कि कोई भी, क्योंकि साइंस का विद्यार्थी हूं, कोई भी इलेक्ट्रॉन पूरे टाइम एक्साइटेड स्टेट में नहीं रह सकता। आज vivek bindra जो ग्राउंड स्टेट में है, एनर्जी मेरे साथ में भरपूर लिए हुए हैं, लेकिन चर्चा करते समय उस फेस के साथ चर्चा करने वाले हैं जिसे संभवतया आपने ना देखा हो। तो इतना बड़ा इनके ऊपर मैंने टास्क सौंप दिया है, कैमरा सामने लगा है, फिर से ये रिचार्ज हो रहे हैं कि नहीं मैं तो वही वापस बनने वाला हूं। मैं कहा रुकिए जरा, चर्चा शुरू करते हैं। तो चलिए सर, स्वागत है आपका फिर से एक बार।
कैसे हैं आप?
धन्यवाद। वेरी गुड, वेरी नाइस। आपने बोला लोगों को पीछे की धारणा मत रखो, आगे के बारे में मत सोचो। तो कुछ लोग होते हैं मेमोरी ड्रिवन लोग होते हैं। इन लोगों को हम मानते हैं हमेशा बहुत स्लो, जो पुरानी मेमोरीज के कारण ड्रिवन होते हैं। कुछ होते हैं एक्शन ड्रिवन, फट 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 काम में लग जाते हैं। कुछ होते हैं फ्यूचर ड्रिवन, आगे गोल को कैसे पकड़ के चलना है। बट राइट कॉम्बिनेशन इज जो एक्शन ड्रिवन है और फ्यूचर को साथ में लेके चलता है। अच्छा, आपने जो उठाया मुद्दा ये है कि मेमोरी ड्रिवन जो लोग होते हैं ना लाइफ में, हाय मेरे साथ ऐसा हो गया, हाय मेरे साथ वैसा हो गया। सी, ये जो अगर हम इस हाई को छोड़ के if we train our mind to learn and to find out the greatness in every challenge, अगर वो ट्रेन कर सके माइंड को, ये to see things better than they are, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये कि, कि उसी चीज़ को, परिस्थिति को और अच्छे तरीके से कैसे देख सकते हैं, सेम सिचुएशन को। तो आपकी बात से अभी क्या माइक मेरे हाथ में दे दिया तो मैं बोल रहा हूँ ज़्यादा, है ना? आपने कोई क्वेश्चन तो पूछा नहीं, लेकिन मैं बोल रहा हूँ।
मैंने तो वहीं से सवाल किया, आपने उसका जवाब नहीं दिया। कैसे हैं आप?
हाय, भवानी कृपा से मैं एक्शन और फ्यूचर ड्रिवन स्टेट में, यानी कि आगे क्या करना है उसको लेकर के कंटिन्यूसली काम कर रहा हूँ।
<laughs>
अच्छा हूँ अभी, एक्चुअली ज़्यादा अच्छा हूँ। चतुर्मास चल रहा है, जब से चतुर्मास शुरू हुआ अभी दो महीने कंप्लीट हुए हैं। तो अम, क्योंकि आज एकादशी है, जिस दिन हम शूट कर रहे हैं, पता नहीं आप लोग कब देख रहे हैं। और इस चतुर्मास में मैं सवेरे साढ़े चार पाँच बजे, सवेरे नहीं मतलब सवेरे बोलते हैं पंजाबियों में, सवेरे बोल देते हैं, तो सुबह सुबह साढ़े चार पाँच बजे उठ जाता हूँ, रात को दस बजे तक अपने बेड पर आराम से सो जाता हूँ। तो उससे थोड़ा पहले क्या होता था, काम के चक्कर में तता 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 लग रहे हैं और देर तक ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे, दो बजे, तीन बजे तक काम किए जा रहे किए जा रहे हैं। अभी नहीं, अभी नहीं, कभी कभी ऐसा होता है कि रात नौ बज जाते हैं ऑफिस में कभी कभी, और नौ बजते तो मेरे को उस समय झुंझलाहट होती, निकलो निकलो निकलो, I want to sleep early, क्योंकि मॉर्निंग में साधना करनी है। आपने पूछा कैसे हैं, बहुत बढ़िया एकदम
ठीक है, तो आज जलझूलनी एकादशी है जिस दिन हम इस वीडियो को शूट कर रहे हैं। मैं फास्ट पे हूँ और आप भी फास्ट पे हैं, आपकी टीम ने मुझे बताया। सर, जब अपन ने चर्चा में पहले शब्द का यूज़ किया है तो इसको बहुत पहले लेके चलेंगे, क्योंकि इस पहले में कई पड़ाव हैं। एक पड़ाव उस vivek bindra के बनने का भी है जो पहली बार कैमरे पे आया था।
अच्छा। हाँ,
तो मुझे ना वो वाली कहानी जाननी है।
बहुत अच्छा। मैं ब- आ, आप अगर देखें बहुत पीछे चले जाएं, बिल्कुल बचपन में चले जाएं, तो मैंने तेरह चौदह साल का स्कूल होता है, नर्सरी, केजी, फर्स्ट से ट्वेल्थ।
बिल्कुल बचपन में चलिए, कैसे थे बचपन में आप? हम्म,
तो चौदह साल के स्कूल में मैं दस बार स्कूल बदला है।
ओके,
तो दस बार स्कूल बदलने से नुकसान भी हुआ, फ़ायदा भी हुआ। दस बार स्कूल इसलिए बदला क्योंकि स्कूल की फ़ीस देने के पैसे नहीं होते थे, तो हर साल निकाल देते थे मुझे स्कूल से। हर हर पेपर से पहले बोल देते थे कि पहले फ़ीस जमा कराओ, फ़ीस जमा कराओ।
मुझे याद है मैं एपेक्स में पढ़ा, मैं रायन इंटरनेशनल में पढ़ा, मैं डीएवी में पढ़ा, मैं सेंट जेवियर्स में पढ़ा, मैं होली एंजल्स में पढ़ा, मैं हिमालय पब्लिक स्कूल में पढ़ा। बहुत सारे स्कूल मेरे को याद आ रहे हैं जहाँ मैं पढ़ा। हो सकता है दो तीन याद भी ना आ रहे हो।
लेकिन ये सब वो स्कूल्स हैं सर जो आज भी बहुत रिकॉग्नाइज्ड हैं और बढ़िया फीस लेने वाले स्कूल्स हैं।
हाँ। हाँ।
तो आपने जब एडमिशन्स लिए होंगे उसके बाद की जो कहानी है, और संभवतया आप उस चीज़ से, मैं बार बार इस पर क्यों फोकस कर रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा अपना जीवन आपको याद दिलाता हूँ। मैंने शायद बिफोर कभी आपसे मुलाकात भी की हो तो मैंने जिक्र किया हो। मैं एक ऐसी सरकारी स्कूल से पढ़ के निकला सर, टेंथ तक की पढ़ाई वहाँ से हुई, जहाँ मैंने स्कूलिंग कर ली, उसके बाद उस गाँव में लाइट पहुँची थी।
हम्म।
सरकारी स्कूल से पढ़ा हुआ विद्यार्थी जिसके पिताजी शिक्षक थे।
तो जब आप स्कूल में पढ़ते लाइट नहीं थी?
स्कूल में भी लाइट नहीं थी, गांव में भी लाइट नहीं थी, लालटेन से पढ़ा हुआ था मैं।
अभी कितनी उम्र हो गई आपकी? कितनी उम्र हो गई आपकी?
मत रिवील करवाओ सर, बहुत से लोगों के साथ दिक्कत हो जाए।
<laughs> अच्छा। हाँ।
दूसरा सर, आ, मेरे पिताजी शिक्षक थे और उन्होंने शारीरिक शिक्षक का काम किया है, लोगों के अंदर डिसिप्लिन लाने का काम किया है।
हाँ।
और डिसिप्लिन के नाम पर वो मुझे, जैसे हमारे कहावत होती है हमारे क्षेत्र में कि कौआ मार के टाँक दो, बाकी सब कौए दूर भाग जाते हैं। मेरे पिताजी बिल्कुल पब्लिक ग्राउंड में मुझे मुर्गा बनाकर कूट देते थे।
एग्जाम्पल सेट करने के लिए।
एग्जाम्पल सेट कर दिया, सेट कर दिया कि भाई अब कोई जब व्यक्ति अपने बच्चे को वहाँ पीट सकता है ना डिसिप्लिन के नाम पर, और डिसिप्लिनरी मिस्टेक तो स्कूल्स में बहुत आम बात है। किसी ने कहा कि सर ये पानी पीने बिना दो बार कहे, तीसरी बार भी उठकर चला गया, बोले भेजो इसको इधर। तो मुझे आज ऐसा लगता है कि मैं जो बना हूँ उसमें मेरे बचपन का बहुत बड़ा रोल है।
जी।
मैं असल में आज जो आपकी एनर्जी है, आज आपको मार्केट की नीड पता है कि मार्केट को व्यापार करना सिखाना है, संभवतया वो कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम में नहीं सिखाया जा सकता, इसलिए आपने अपना फील्ड ढूंढ लिया ये है बॉस। क्या होता है ना सर, आप व्यापार सिखाते हैं लोगों को, बिजनेस सिखाते हैं, उसमें आपने एक बहुत अच्छी चीज़ लोगों को सिखाई है और वो ये है कि डिमांड पहचान लो। सबसे पहला टास्क डिमांड पहचानना है, उसके बाद तो बाकी सारे काम आपकी सप्लाई के हैं, कितना एफिशिएंटली कर रहे हैं। आपने ये जब चीज़ पहचानी तो उसके पीछे एक कहानी है। आपको कैसे लगा कि मुझे मोटिवेशन ही देना है? क्योंकि आपको लगा कि नहीं भाई इसके बिना मैं भी मैं नहीं हूं। वहीं दूसरा, आपको कैसे लगा कि बिजनेस की स्टडी देनी है? क्योंकि आपने एमबीए किया हुआ है, तो एमबीए के बाद की कहानी तो है।
नहीं नहीं, क्या होता है मैं बताता हूँ। एक कहानी है जो ankit avasthi जी सुनना चाहते हैं, <laughs> लेकिन एक एक्चुअली वास्तविक कहानी भी है।
हाँ।
वास्तविक कहानी है कि मेरे को बचपन से ही बिजनेस समझ में आता था।
ओके।
हाँ, मतलब ईमानदारी से बता रहा हूँ, मैंने एक किसी motivation speaker की किताब पढ़ी थी, बहुत छोटा था मैं, 1998 में।
ठीक है, हाँ। ठीक है।
जनकपुरी में सेकेंड हैंड किताबें मिला करती थी, सड़क पर लिटा करके रखते थे वो। सेकेंड हैंड किताब मेरे को याद है उस समय बीस रुपये की ली थी मैंने, थोड़ी किताब ज़्यादा की रही होगी ओरिजिनली, पर वो बीस रुपये की ली थी मैंने। बीस रुपये जुटा के किसी तरह से पर जब मैंने वो मोटिवेशन पे किताब पढ़ी, उसमें बिजनेस और मोटिवेशन दो चीज़ें थी, तो मैंने अपने दोस्त को बताया इससे अच्छी किताब और इससे अच्छा कंटेंट मैं समझा सकता हूँ।
हम्म,
तभी मैं बहुत छोटा था, मैं पढ़ता हूँ शायद सातवीं आठवीं में हूँ तब मैं।
ठीक है।
पर ये ये सच्चाई है कि मैं बचपन से ही बिजनेसेस करते आ रहा हूँ।
हम्म,
मैं कभी होम ट्यूशन का बिजनेस करना, कभी ट्यूटर्स का एग्रीगेटर मॉडल बिल्ड कर देना।
हम्म,
जब मैं नौवीं क्लास में था तो बड़े बड़े जो टीचर होते थे, जो जिनसे मैं पढ़ने के लिए जाता था, तो मैं उनको फीस नहीं देता था, मैं उनसे पढ़ लेता था, उनको बिजनेस दिला देता था, उनको बिजनेस दिलाता था, मैं उनको स्टूडेंट दिलाता था।
हम्म। अपॉर्चुनिटी, हाँ अपॉर्चुनिटी देते थे।
मैं उनके लिए क्या करता था, सोम बाजार के बाहर मैं उनसे बोलता था पाँच सौ रुपये खर्च करो। बोले किस चीज़ पे? मैं कहा सोम बाजार मंगल बाजार लगता है, उसके बाद स्टॉल लगा करके मैं आपकी ट्यूशन क्लासेस सेल करूँगा, आप मेरे को पढ़ा दो।
हम्म,
<laughs> है कि नहीं? तो वो मैं इस मामले में बहुत तेज़ था शुरू से ही।
बहुत बढ़िया।
तो आ, आपका क्वेश्चन ये है कि मैंने बाज़ार की अपॉर्चुनिटी पहचानी। एक बारी श्री संदीप माहेश्वरी जी के शो में मैं था, तो मैं वहाँ पे ये बात बोली बोली थी कि जो मुझको आता है, जो मुझको भाता है, जो बाज़ार चाहता है, जब तीनों का कॉम्बिनेशन बन जाता है तब आपको धंधा करना आता है और तब आपको कोई और बीट भी नहीं कर पाता है। तो आ, वो बड़ी अच्छी चीज़ है कि जो मुझको आता है, बिजनेस करना, समझना, समझाना आता है। अब आपने बोला कि बाज़ार की नीड पकड़ ली, जो बाज़ार चाहता है वो भी ज़रूरी है।
हम्म,
और क्या आपको करने में मज़ा आता है? जो मुझको भाता है, आता तो है, लेकिन क्या भाता है मेरे को?
हम्म।
हाँ, भाता भी है मेरे को। तो जब इन तीनों को कॉम्बिनेशन बन जाता है।
संदीप माहेश्वरी जी का कंटेंट दे दिया, भाने का कंटेंट दे दिया, क्योंकि भाने पर भी काफ़ी विवाद हुआ है। उन सब पर धीरे धीरे आगे आएंगे, लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था ना उसके पीछे का बस मैं अपना बैकग्राउंड बता देता हूँ, फिर आगे बढ़ता हूँ। क्योंकि जनरली हमारे एजुकेशन सिस्टम से निकला हुआ बच्चा बचपन से उसको ड्रीम दिया जाता है कि या तो वो डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, और अगर कुछ अच्छे एस्पिरेशनल चाइल्ड्स हैं तो वो सिविल सेवाओं के अंदर जाएं। तो कुछ बच्चे जो बचपन से ड्रीम लेके चल रहे होते हैं उन ड्रीम्स की तरफ बहुत एफर्ट्स डालते हैं। आपकी जर्नी में बड़ा इंटरेस्टिंग है ये जानना कि आप बचपन से बिजनेस का सेंस लेकर चल रहे थे।
मेरा ड्रीम ही यही था, मुझे मालूम था मैं यही करूँगा, शुरू से मालूम था।
हम्म
ए, क्योंकि ऐसे अदरवाइज मैं फिटनेस फ्रीक था, तो आर्मी में ankit जी आप पीछे लेके जा रहे हो तो याद आ रहा है मेरे को कि आर्मी में जाने का बहुत मन होता था।
हम्म
पर एक आर्मी ऑफिसर से मिला, उसने अपनी टी शर्ट ऊपर करी, बताया देखो ये तीन गोलियां लगी हुई हैं, बेकार है, मत जाना, किसी काम का नहीं है, गोली भी लग जाए कोई पूछने वाला नहीं है आपको।
हम्म।
ऐसा मेरे को डिमोटिवेट हो गया मैं मैं कहा अच्छा गोली लग जाए कोई पूछने वाला नहीं होएगा।
ऐसे मेरे साथ भी हुआ था सर।
अच्छा
एनडीए का एग्ज़ाम पास कर लिया, माता जी को एलओसी कारगिल मूवी आई थी वो दिखाने ले गया, तो बोले अच्छा <laughs> बाकी कहानी आपके सामने है, रेस्ट इज द हिस्ट्री.
हाँ हाँ जी, अभी आप यूपीएससी भी क्रैक करा रहे हो, सब पढ़ा रहे हो बच्चों को।
तो सब चल रहा है सर।
हाँ
लेकिन ये अच्छी बात है क्योंकि जनरली ऐसा होता है ना सर कि जब कोई बच्चा आईएएस बन जाता है, लोग उससे पूछते हैं भैया आप बचपन में कैसे थे, और वो कह देता है मैं बचपन से ही आईएएस बनना चाहता था।
हाँ हाँ
ऑडियंस ना इस बात से समझ नहीं पाते, नहीं यार ये ये आप बना के बोल रहे हो यार, ऐसा थोड़ी होता है।
हाँ हाँ
बचपन में तो यही नहीं पता होगा कि आईएएस में क्या आता है। हाँ, वो जो लवाजमा है, वो जो देखने के बाद शान शौकत दिखती है, वो अपील करती है, कि साहब आईएएस आएगा तो दस लोग आगे पीछे होंगे, ये होगा, वो अट्रैक्ट कर सकता है। लेकिन आपको यही बनना है, ये तो किसी ने दिमाग में डाला होगा। लेकिन आपके केस में आप बता रहे हैं कि बिजनेस सेंस।
नहीं, मैं इसे डिसएग्री करूँगा ankit avasthi जी।
जी।
क्या होता है, अगर आप भगवत गीता पढ़ोगे, मैं गीता हाथ में रख के इसलिए बैठा था, मैंने कहा कहीं मौका लगेगा तो कोई श्लोक भी पढ़ के सुनाऊंगा, क्योंकि अच्छा लग रहा था।
हम्म।
आज एकादशी का दिन था, पढ़ ही रहा था, पढ़ते पढ़ते ही हम लोग मिले भी, बातचीत हुई। मैं आपको बताता हूँ, अंतकाले च माम एवं स्मरण मुक्त्वा कलेवरम यह प्रयाति सम्मद्भावम याति नास्ति अत्र संशय। कृष्ण कहते हैं कि आप अपने अंतकाल में जिस चीज़ का स्मरण का एक पीछे पूरा का पूरा संस्कारों का एक गैमेट लेके ड्राइव करते हुए चलते चले जा रहे हैं, जब आप शरीर छोड़ते हैं, आपका सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर छूट गया, ये शरीर, लेकिन मन बुद्धि अहंकार जो सूक्ष्म शरीर है वो आपकी आत्मा को लेकर के नेक्स्ट बॉडी में जाता है। भगवान को याद करते हो अंतकाल में तो यह प्रयाति सम्मत भावम, मेरे भाव को प्राप्त हो जाता है, यानी कि भगवान कह रहे हैं कि मेरे भाव को प्राप्त हो जाता है। अगर आप बिजनेस को याद कर रहे हो तो बिजनेस वाला भाव भी अगले जीवन में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। अगर आपके साथ सिविल सर्वेंट्स थे या कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशंस हुआ करती थी पुराने पिछले जन्मों में, किसी भी लोक में कहीं पे भी थे, तो वो संस्कार जल्दी पकड़ में आएंगे। आप किसी भी आईएएस ऑफिसर से मिलेंगे, उसके साथ रहेंगे, उसके साथ दो दिन एक दिन बिताएंगे, एकदम इग्नाइट कर जाएगा, क्योंकि वो पीछे से संस्कार आप लेके आ रहे हो।
हम्म।
हर व्यक्ति अपने संस्कार लेके आ रहा होता है पुराने, और आप जब इस जन्म में आते हो तो इस जन्म में रेफरेंस पॉइंट्स बिल्ड होते हैं आपके, अलग अलग रेफरेंस मिलेंगे आपको, इसको देखो, इससे आप हर एक से इंस्पायर्ड नहीं होगे, नहीं होगे आप हर एक से इंस्पायर्ड। जैसे मैं भी कुछ कैटेगरी के लोग होते हैं उनसे इंस्पायर्ड नहीं होता, क्योंकि वो शायद मेरे संस्कार मैच नहीं करते वहाँ पे।
हम्म।
तो इसीलिए मैंने बोला था कि जो आपको भाता है वो भाता क्यों है? वो इसलिए नहीं कि केवल पैसे मिल रहा है, जो बाजार चाहता है उसमें पैसा मिल रहा है, जो आपको भाता है उसमें पैसा नहीं मिलता, जो बाजार चाहता है उसमें मिलता है।
हम्म। हम्म।
क्या ये काम मुझे पैसा नहीं भी मिले तो भी करने को तैयार हूं, इसका मतलब भाता है। क्या मैं इसमें कुछ भी नहीं कमा सकूं तो भी करने को तैयार हूं, इसका मतलब भाता है। तो भाता जो है ना, जो आपको पसंद आता है, वो पुराने संस्कारों के साथ कैरी फॉरवर्ड होता है।
हम्म।
इसीलिए आप देखो ना, इलॉन मस्क ने अपने बच्चों को स्कूल ही नहीं भेजा,
हम्म।
सारे बच्चों का एक खुद ही घर पे स्कूल खोल दिया। अब क्या करते हैं वो, ये नहीं सिखाते कि ये पेचकस कैसे घूमेगा, इसकी पेचकस के ऊपर पढ़ाई, नट बोल्ट के ऊपर पढ़ाई नहीं कराते। वो गाड़ी का इंजन पकड़ाते हैं, इस गाड़ी को खोलो। अब आप पेचकस भी यूज़ कर रहे हो, पाना भी यूज़ कर रहे हो, सब कुछ यूज़ कर रहे हो, और आप इस्तेमाल कर करके सीख रहे हो, प्रैक्टिस करके, आप जिसका जो इंटरेस्ट है वो दिखने लग जाएगा।
इसमें बड़ा सवाल पेरेंटिंग का आ जाता है, और पेरेंटिंग पर भारत भारतीय सिनेमा में दो फिल्में बनी हैं। मैं आप ही से जोड़ के एक सवाल पूछ लेता हूँ। एक फिल्म का नाम है थ्री इडियट और एक का नाम है दंगल। दोनों में ही आमिर खान है, दोनों में ही वो बहुत डिफरेंट तरीके के रोल में है। एक में एलन मस्क टाइप का पिता है जो डिसाइड कर रहा है कि मेरी बच्चियों को मुझे कुश्ती सिखानी है, और दूसरी तरफ वो आमिर खान है जो लोगों को ये बता रहे हैं कि आपको वो करना चाहिए जो आपको पसंद है।
दंगल वाली लड़कियाँ कुश्ती पसंद नहीं करती थी, लेकिन आज देश का नाम रोशन करती हैं। और थ्री इडियट वाला आमिर खान बहुतों से बहुतों ने पसंद किया, ना जाने कितने लोग आज फोटोग्राफर बनकर घूम रहे हैं, प्रेरणा <laughs> आमिर खान की है। तो आपसे सवाल है, कौन सा आमिर खान ठीक है?
अगर आप ध्यान से देखो ना, तो हम इलॉन मस्क की बात किए, इलॉन मस्क अपने बच्चों को पुश नहीं कर रहे, तो कौन सा बेस्ट है क्वेश्चन है। एक है कंट्रोल पैराडाइम, एक है release paradigm. Control paradigm is जितना बोल रहा हूँ उतना किया जाए। Release paradigm is when you start observing कि आपका जो सामने वाला व्यक्ति है, जो आपका बच्चा है, या जो आपका कस्टमर है, या जो आपका एम्प्लॉई है, या जो आपका फैमिली मेम्बर है, वो किस चीज़ में अच्छा है। जितना अच्छा ऑब्जर्व करेंगे उस सिचुएशन के अंदर उनको डालें, उस सिचुएशन में उनको कंट्रोल्ड फेलियर्स के एनवायरनमेंट्स क्रिएट करके देते रहें कि वो उस एनवायरनमेंट में कंट्रोल्ड तरीके से फेल होते रहें, होते रहें। तो वो वाला आमिर खान अच्छा है जो आ, सामने वाले की आ, क्योंकि क्या है, अब जैसे हमारे यहाँ एक टीम मेंबर है, कंटेंट बनाते हैं, उनको मैथमेटिक्स की बात करो बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। कुछ लोग राइट ब्रेन से ही काम करते हैं, कुछ लेफ्ट ब्रेन से ही काम करते हैं। उनको लॉजिक्स, नंबर, डेटा, इन्फॉर्मेशन बहुत पसंद है। कुछ राइट ब्रेन से ही काम करेंगे, उनको emotions, feelings, togetherness, collaboration, cooperation, coordination, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद है। कुछ बहुत डिटेल्ड ओरिएंटेड होंगे, उनको प्रोसेस, उनको फाइल्स, उनको एक्सेल, उनको डिटेल, उनको ये चीज़ें बहुत पसंद है। उनको फैक्ट्स पसंद है, उनको प्रोसीजर्स पसंद है, उनको सिस्टम्स पसंद है, पॉलिसी पसंद है, प्रोसेस पसंद है। उनके साथ में बाकी वो इमोशनल नहीं है। अब आप हो सकता है ankit avasthi कौन से गाने पे इमोशनल होते हैं। अब कोई गाना बजा, यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना, जो इमोशनल आदमी उसको पसंद आएगा, जो फीलिंग टुगेदरनेस, कोलैबोरेशन, कोऑपरेशन वाला। लेकिन आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। कृष्ण ने बोला गीता में, चातुर्वर्ण्य मया सृष्टम गुण कर्म विभागश, हर एक का गुण अलग है, हर एक का कर्म अलग है। सो गुण मतलब साइकोलॉजी, कर्म मतलब फिजियोलॉजी, दोनों जोड़ोगे साइकोफिजिकल नेचर बन जाएगा। साइकोफिजिकल नेचर के हिसाब से डिसाइड करना है कि बच्चे के लिए क्या अच्छा है। तो वो वाला इलॉन मस्क या वो वाला आमिर खान बेटर है जो ये आइडेंटिफाई करें कि यार किस चीज़ में अच्छा चल सकता है, है ना। आज कितने लोग मुझसे आके पूछते हैं इनको कौन से सब्जेक्ट दिलाऊं, आजकल किस में स्कोप है, आजकल क्या चल रहा है, आजकल कमाई ज़्यादा कहाँ है, आजकल नौकरी कहाँ ज़्यादा होगी, आजकल कौन सी इंडस्ट्री चल रही है। सर कौन सी इंडस्ट्री चल रही है उसका टेलविंड मिल जाएगा, लेकिन आपके पास हवाई जहाज़ ही नहीं है, चलाना ही नहीं आएगा आपको, तो फ़ायदा क्या आपको।
आपके पेरेंट्स कैसे थे?
मेरे पेरेंट्स नहीं थे। मैं फादर का देहांत हो गया था जब मैं ढाई साल का था, मदर का किसी और से विवाह हो गया। मेरी सिस्टर थी साथ में, वो उस समय चार छः सात महीने की थी, तो वो मदर के साथ ही चली गई थी जहाँ उनकी शादी हो गई। तो पेरेंट्स नहीं थे मेरे।
फिर आप ग्रो कैसे हुए?
मैं अलग अलग, कभी दादाजी बुआ के पास, कभी चाचा के पास, कभी छोटे चाचा के पास, सबने अलग अलग समय पे मदद करी जिसने <laughs> जहाँ जहाँ हो सके। कभी हॉस्टल में रहा, बाद में वृंदावन चला गया, तो अलग अलग जगह पे मैं रहा। तो अलग अलग कठिनाइयों में अलग अलग फ़ायदे मिले मेरे को, है कि नहीं? जितनी ज़्यादा तकलीफ है तब
कोई ऐसी घटना याद है कठिनाई की?
बहुत सारी <laughs> घटनाएं की घटना। अब कट घटना जो है ना, घटना में गड़बड़ नहीं होती है, उसको कठिनाई समझने में गड़बड़ होती है। अब किसी चीज़ को कोई कठिनाई मानता है, किसी को कोई कठिनाई मानता है। अभी आप देखो, मैं ही सोच रहा हूँ, आपकी उम्र का अंदाज़ा लगा रहा था कि आप ऐसे टाइम पे स्कूल में पढ़ते रहे जब बिजली नहीं थी स्कूल में। अरे कितने साल पुरानी बात होगी यार। अब वो भी एक कठिनाई है, क्योंकि मैं तो जब से स्कूल में पढ़ा हूँ सब में बढ़िया बढ़िया लाइट वाइट थी, सब कोई दिक्कत नहीं था, तब मेरे को वो वाली कठिनाई नहीं आई।
आप देश की राजधानी में थे, मैं राजधानी से 300 किलोमीटर दूर था।
नहीं नहीं, मैं केवल राजधानी में नहीं पढ़ा, हाँ पर लेकिन राजधानी में काफ़ी समय पढ़ा। टेंथ और ट्वेल्थ राजधानी में करी मैंने। मैं मुजफ्फरनगर में पढ़ा, मैं करनाल में पढ़ा, मैं कुंजपुरा कैथल में पढ़ा, <laughs> मैं अलग अलग जगह पढ़ा, दिल्ली में पढ़ा, लखनऊ में पढ़ा, जगह जगह पढ़ा। तो बड़ा अच्छा रहा। आप कई कठिनाई में अगर आप बोलें कि ऐसी एक दर्दनाक कठिनाई जो मुझे हमेशा याद रहती है, जो मैं कभी नहीं भूलता, वो ये है कि मेरे एक रिश्तेदार ने मेरे को रात को बुलाया, बोला तुमने बीस रुपये चोरी किए? तो मैं बोला नहीं। तो उन्होंने बेल्ट निकाली, मेरे को मारना शुरू किया। वो बहुत मारा, बहुत मारा, बहुत मारा। दो ढाई तीन घंटा तक बेल्ट से मारते रहे, बेल्ट टूट गई। उनकी धर्मपत्नी दूसरी बेल्ट लेके आई, वो दूसरी बेल्ट से मारना शुरू किया। सुबह के तीन बज गए, वो भी टूट गई। फिर तीसरी बेल्ट से मारना शुरू किया, सुबह पाँच बजे तीसरी बेल्ट भी टूटी। वो घाव आज मेरे शरीर पे नहीं है, पर मेरे दिल में है। तो रात दस बजे सुबह पाँच बजे तक मैं पिटता रहा बीस रुपये के लिए, तो मेरे को आज भी याद है करके, है ना। तो रात दस बजे से सुबह पाँच बजे तक सात घंटे उन्होंने अपने बच्चों को नहीं मारा होगा कभी, किसी और को ऐसा नहीं मारा होगा जैसा सात घंटे उन्होंने मेरे को मारा। वो तो वो दर्द आज भी मेरे को याद है, वो तकलीफ़ याद है। पर क्या है, आ, उस दर्द में, उस तकलीफ़ को लेकर के मैं मेमोरी ड्रिवन नहीं रहता। मेरे में बाकी लोगों में थोड़ा एक फ़र्क हो सकता है।
तो उसमें नेट पे जानकारी थी कि फाइनेंशियल ईयर 22-23 में आपने लगभग 300 से अधिक करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है।
बाईस तेईस में तीन सौ करोड़ से ज़्यादा का रेवेन्यू किया है। तेईस चौबीस चल रहा है, बाईस तेईस में नहीं, हाँ हो सकता है, मैं याद नहीं है मेरे को।
उस 20 रुपए की धारणा इस 300 करोड़ में मोटिवेशन देती है?
हम्म। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। बीस रुपये वो अलग सब्जेक्ट है और ये तीन सौ करोड़ की कोई वैल्यू नहीं है मेरे आगे। इसको मैं इतना वैल्यूएबल नहीं मानता। मतलब I don't get driven by money या कि कितने सौ करोड़ बना ले हम लोग। मैं उसका कारण बताता हूँ, आपको उसका कारण समझाता हूँ। एक्चुअली ये हर एक आदमी अप्रिशिएट भी नहीं कर पाएगा। ऐसे कारण क्या होता है, जब आप थोड़ा थोड़ा कमा लेते हो ना, तो आपको समझ में आता है कि एक समय के बाद पैसे की वैल्यू नहीं रह जाती है आपकी लाइफ में। पे पैसे की वैल्यू क्यों नहीं रहती है? मैं अस्सी परसेंट जो मेरी डाइट है वो लिक्विड डाइट है। क्या खा लेंगे? बाज़ार में मैं कुछ खाता नहीं। मेरे पास डबल बेड, डबल गद्दे का बेड है, तो एक बार ankit जी मैंने ट्राई मारा, क्या दोनों गद्दा इस्तेमाल करूँगा सोने में? नहीं कर पाए, एक ही गद्दे पे सो सकते हो आप, डेढ़ गद्दा भी यूज़ करना मुश्किल है। आप कितना खा लोगे ankit जी? ज़्यादा खा लोगे तो बीमारी पड़ जाओगे एक एज के बाद में। ज़्यादा खाने वाले बीमार पड़ता है। आप पैसे से क्या कर लोगे? एक गाड़ी खरीद लोगे महंगी गाड़ी, चार दिन के बाद आपको उस गाड़ी में कोई चाम नहीं मिलने वाला, कुछ नहीं मिलने वाला। आप बिजनेस क्लास में फ्लाइट में चले जाओगे, वो एक लेवल के बाद आपके लिए कन्वीनियंस ही रह जाता है कि यार मैं दब के नहीं जा रहा, थोड़ा कंफर्टेबल होकर जा रहा हूँ ताकि जाते ही काम करूँगा। क्योंकि हमारी लाइफ में घूमना फिरना नहीं है। हमारी लाइफ में है कि यहाँ से उतरे वहाँ काम, वहाँ से उतरे यहाँ काम, यहाँ से उतरे यहाँ काम। अब आप जितना जितना आदमी आगे बढ़ता जाता है, आगे बढ़ता जाता है, वो पैसा इसलिए नहीं कमाता कि उसको पैसा चाहिए होता है, तो पैसे का वैल्यू नहीं बचता है। तो हम, और दूसरा हम लोग वैसे भी बड़े फ्रूगल रहे हैं। हम लोग आए हैं मतलब ऐसे जगह से निकल के आए हैं जहाँ पे हम लोग मतलब कितनी बारी कितना पैसा बचाने के लिए क्या क्या नहीं किया। कहीं कहीं किलोमीटर पैदल चलते रहे, एक रुपये की टिकट बचेगी।
सुनाइए कुछ कहानी।
बड़ा अच्छा है। हमारे हमारे पास एक समय भारत सरकार कह लो या दिल्ली सरकार कह लो, मुझे याद नहीं किसका था ये, बारह रुपये का बढ़िया सा पास बन जाया करता था। तो बारह रुपये का पास बनता था तो पूरे महीने आप बस में फ्री में घूम जाते, घूम सकते हो। तो बारह रुपये का पास बनवाते थे। जब कभी टेंशन डिप्रेशन परेशानी होती थी तो बस में चढ़ गए, अलग अलग लोग देखे, उसके बाद अगले स्टॉप पर उतर गए, अगली बस पे चढ़ गए, अलग अलग लोग देखे, पैसे तो लग नहीं रहे थे, इसको देखो उसको देखो उसको देखो उसको ऑब्जर्व करो। तो वो बारह रुपये से बड़ा फ़ायदा हुआ अपने को, है कि नहीं?
आज आपको क्या ऐसी चीज़ है जो ड्राइव करती है? क्योंकि आपने जब इतना बताया कि पैसा मुझे किक नहीं दे रहा है।
नहीं, पैसा तो किक नहीं देता है, वो बहुत ईमानदारी से बोल रहा हूँ मैं आपको, मतलब भगवद्गीता पे हाथ रख के बोलता हूँ, पैसा किक नहीं देता है बिल्कुल भी।
I am I am sharing the same feeling sir.
आ, हो सकता है कुछ लोग इस बात से रिलेट करें, कुछ ना करें, पर सच्चाई यही है।
Hmm
एक्चुअली मेरे को, आपको मैं कहीं बताया नहीं पब्लिक में, आज आपको अपना ड्रीम बताता हूँ मैं, आज तक कभी बोला नहीं।
प्लीज.
तो आपने बोला क्या चीज़ ड्राइव करती है आपको, ऐसा किसी ने पूछा नहीं कभी ढंग से, तो आपने पूछा तो बताता हूँ। मेरा एक सपना है, अभी इस जन्म में पूरा होएगा कि अगले में होएगा, मोस्ट लाइकली मुझे लगता है इस जन्म में कर लूँगा पूरा, मतलब I am quite confident. मेरे को एक सौ आठ ऐसे मंदिर बनाने हैं जहाँ पे आ तो सभी धर्म के लोग रह सकें और बचपन से पचपन के कॉन्सेप्ट पर रहें। बचपन इज़ जब उसकी उम्र दस साल से कम हो, यानी कि नौ साल तक सिंगल डिजिट, और अनाथ हो। और पचपन का मतलब पचपन से ऊपर की उम्र हो और बच्चों ने छोड़ दिया हो।
इन तरह के लोगों को मैं साथ में रखना चाहता हूँ आश्रम में, ताकि दादा दादी को पोता पोती मिल जाए, उनका मन लग जाए, पोता पोती को उनके माँ बाप का रिप्लेसमेंट दादा दादी के रूप में मिल जाए, उनका भी मन लग जाए, वो भी पढ़ने लगे। उनकी हेल्थ का ध्यान रखा जाए, इनकी एजुकेशन का ध्यान रखा जाए, उनकी हेल्थ के लिए आयुर्वेदिक सेंटर बन जाए, पाठ पूजा करने के लिए, धर्म करने के लिए उनको वहाँ पे अरेंजमेंट सबके हिसाब से, उनके संस्कारों के हिसाब से उन्हें मिल जाए, बच्चों की पढ़ाई हो जाए। तो मैं ऐसे सेंटर्स तैयार करना चाहता हूँ जहाँ से top class I I T top class doctors, top class businessman, top class civil servants मैं तैयार करना चाहता हूँ, जहाँ पे आपके जैसे लोगों को अपने नेटवर्क से बुलाऊंगा और वो आकर के बच्चों को वहाँ फ्री में पढ़ाएं। ना तो माँ बाप से पैसा लेना है कोई, ना बच्चों से अपने पैसा लेना है कोई, किसी से कुछ नहीं। ऐसे 108 मेरे को, इनको मैं मंदिर बोलता हूँ, है ना। अब चाहे वो धर्म कोई भी मान लो आप, पर मैं, मेरे लिए ये मंदिर ही है। और ये 108 जहाँ पे भगवद गीता भी पढ़ाई जाए, लोगों को समझाया जाए, उनका जीवन अच्छा किया जाए। और इसके लिए मैं कॉर्पस बिल्ड करने की तैयारी कर रहा हूँ, और जिस कॉर्पस के पैसे से हम लोग जो जनरेट होगा इनकम, उससे मैं इनको सस्टेन कर लूँगा। क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा एक बढ़िया सेंटर बनाने में मेरे को 50 करोड़ लगेगा, और 100 बनाता हूँ तो 5000 करोड़ लगेगा, तो उतना ज़्यादा पैसा नहीं है ये। ये वेल्थ क्रिएशन हम लोग कर लेंगे।
यहाँ से 250 किलोमीटर दूर भरतपुर में एक अपना घर नाम से सेम इसी कंसेप्ट पे एक आश्रम चल रहा है।
हम्म, हम्म।
लगभग 6000 लोग वहाँ पे रहते हैं। हमने उस पर एक प्रॉपर डॉक्यूपास्ट बनाया है, डॉक्यूमेंट्री प्लस पॉडकास्ट बनाया है। एक डॉक्टर दंपत्ति हैं और पिछले महीने जाके ही हमने उनको शूट किया है,
जो अभी कौन बनेगा करोड़पति में भी आए थे, हाँ,
जो वहाँ भी आए थे। और कभी आपको अवसर मिले तो एक बार ज़रूर जाइएगा। आपके लिए जो आप दिमाग में विचार रखते हैं वो उसे एग्जीक्यूट कर रहे हैं और आत्मिक शांति का एक बहुत अच्छा स्तर वहाँ पे आता है।
बहुत लोग चाहिए इसके लिए, और वो कर रहे हैं, उनको बहुत सारी बधाई, बहुत सारी शक्ति मिले, भगवान उनको इतनी शक्ति दे, उसको और आगे बढ़ाएं और हम इसको देश में हर जगह पे पहुंचाएं।
हम्म।
अगर, अगर 100 मैं बनाता हूँ तो 100 बनाने वाले और कम से कम 10,000 लोग और चाहिए जो 100-100 बनाएं, और फिर हम लोग जो है ना एक्चुअली ग्रास रूट लेवल पे बहुत बड़ी मदद कर पाएंगे।
चलिए, ये बहुत अच्छी प्रेरणा है। बचपन से वृंदावन कैसे?
हम्म, बचपन से तो वृंदावन नहीं गया था मैं। वृंदावन पहली बार गया था 10 जनवरी 2004 में, तभी मैं कॉलेज ज्वाइन कर चुका था उस समय। और उससे पिछले साल मैं 2003 में गोवा गया था, तो दोस्तों के साथ काफ़ी मस्ती करी थी न्यू ईयर पे। और तब मुझे याद आ रहा है कि उस दिन 31 दिसंबर की रात को हम अपने होटल ही नहीं लौटे थे, तो हम दो दोस्त निकल गए थे, सारी रात बाहर रहे थे।
तो माहौल देख के एक बार के लिए मुझे लगा कि मैं भगवान से प्रार्थना करूं कि मैं कहीं ख़राब ना हो जाऊं, मुझे इससे निकालो। और फिर जब आपकी इच्छा मजबूत होती है तो भगवान अरेंजमेंट कर देते हैं। तो 10 जनवरी को, उसके ठीक 10 दिन बाद आ, मैं अपने दोस्तों के साथ वृंदावन गया था पहली बार। वहाँ मुझे कुछ संत लोग मिले जिनसे प्रश्न उत्तर हुआ। उन्होंने कहा कि अंडा, मीट, मांस, मछली, सिगरेट, शराब, पर स्त्री गमन, जुआ, सट्टा, लॉटरी, ऐसा करने वालों को भगवान दर्शन तो दूर की बात है, उनके सपने में भी नहीं आते। इस बात का मेरे को बड़ा धक्का सा लगा था। तो मैंने उसी दिन सारे नियम पालन करना शुरू कर दिए हैं, अपनी लाइफ को इम्प्रूव किया। और फिर आ, मेरे को गुरु मिले जिन्होंने मुझे मंदिर में रहने का स्थान दिया, बोला यहीं से कॉलेज पढ़ने जाया करो। तो मैंने दिल्ली में, हाँ।
वृंदावन में या फिर दिल्ली में? ओके।
तो मैं कॉलेज पढ़ने जाता था, B B A, M B A, तब मैं मंदिर में रहता था।
आप अपने गुरु का नाम बता पाएंगे?
हाँ, परम पूजनीय his holiness Gopal Krishna Goswami महाराज, अभी उन्होंने समाधि लिया है तीन चार महीना पहले, तीन महीना पहले।
हम्म।
तो उन्होंने आई थिंक एटी थ्री के थे शायद वो, और उन्होंने संन्यास लिया था नाइनटीन सिक्सटीज़, लेट सिक्सटीज़ में, अर्ली सेवेंटीज़ में। उन्होंने पेप्सी को कनाडा के वो हेड हुआ करते थे। मैग्रिल और सोबोन यूनिवर्सिटी से नाइनटीन फिफ्टीज़ में उन्होंने एम बी ए किया था। बड़े खुले विचार वाले और लोगों को क्षमाशील और बड़ी ज़बरदस्त लीडरशिप विजन देने वाले, आध्यात्मिक रूप से चाहे सांसारिक रूप से, हर तरह से वो बहुत अच्छा विजन देने वाले व्यक्ति थे। अभी जब मेरा जीवन में कठिन समय आया तो मैं उनके पास गया था। मैंने उनसे कहा कि बहुत कठिन समय चल रहा है, तो उन्होंने कहा it is not as bad as you thinking it is, ये ठीक ठीक हो जाएगा, टेम्प्रेरी फेज़ है। कठिन समय में मुझसे कुछ गलती भी हुई तो मैंने उनसे कहा कि भाई मुझसे ये गलती हो गई, तो उन्होंने बोला you are already forgiven, don't repeat. तो वो आ, ऐसे गुरु थे जो किसी की गलती को लेके पकड़ पकड़ नहीं लेते थे कि अभी चलो उसको दंड देने का समय आ गया। उन्होंने अपने व्यवहार से सिखाया बहुत कुछ। तो बहुत उनके मेरे ऊपर बहुत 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 जन्मों के एहसान हैं।
आप वृंदावन भी रहे, कितना टाइम बिताया?
वहाँ वृंदावन में भी रहा। वृंदावन में मैं काफ़ी समय रहा, ऑफ एंड ऑन अलग अलग आश्रम में रहा, लेकिन वृंदावन में काफ़ी समय रहा। अगर आप देखेंगे तो वृंदावन या वृंदावन जैसे स्थानों पे टोटल चार से पाँच साल में बिता पाया था।
ओके, तो वहाँ से फिर आपने बिजनेस के लिए
वहाँ से, हाँ, वहाँ से मुझे फिर गुरुदेव का आदेश था मेरे लिए कि मेरा मन कुछ और था।
हम्म
मेरा मन था कि मैं कॉरपोरेट किचन्स खोलूँ, जहाँ पे मैं एक आ, सरकारी नियम है कि अगर आपके यहाँ चार सौ से ज़्यादा वर्कर काम करते हैं, मजदूर, ब्लू कॉलर्ड एम्प्लॉयज़, जिन्हें बोलते हैं।
हम्म।
तो आपको उनके लिए किचन सेटअप करना ज़रूरी है इन हाउस, जहाँ उनके लिए चाय, समोसा, नाश्ता, खाना, दोपहर का खाना, रात की शिफ्ट हो रही है तो रात का खाना, वो व्यवस्था होनी चाहिए। तो मैं मारुति के चेयरमैन को जानता था, हीरो मोटोकॉर्प के चेयरमैन को जानता था। उस समय बृजमोहन मुंजाल जी जीवित थे और आर सी भार्गव जी हुआ करते थे मारुति के चेयरमैन। होंडा मोटर्स के हेड्स को जो जापानीज़ थे उनको जानता था। स्कॉट्स के जो मैनेजिंग डायरेक्टर सीईओ थे वो उनसे बड़ा अच्छा संबंध था मेरा, निखिल नंदा जी। तो एच पी नंदा उनके फादर जिन्होंने स्कॉट शुरू करी थी, निखिल नंदा वही हैं जो अमिताभ बच्चन के दामाद हैं। तो उन सबसे मेरा संबंध था। मैं चाहता था कि मैं उनके यहाँ किचन खोलूँ और हर एक किचन से जो बड़ी किचन हैं जिसमें general shift, A shift, B shift, C shift में सारा खाने का व्यवस्था अगर मिल जाए हमारे को, और दस दस हज़ार एम्प्लॉयज़ हैं इनके, पाँच पाँच दस दस हज़ार एम्प्लॉयज़ हैं, तो मैंने अपना गणित जोड़ रखा था। तो मेरे हिसाब से मैं हज़ार एक करोड़ का रेवेन्यू जिसमें दो सौ करोड़ का प्रॉफिट कर सकता था। तो मैंने गुरुदेव को बोला कि मैं ये करता हूँ, इससे जो पैसा कमाऊँगा मैं सेवा में लगाऊँगा। तो मैं मना कर दिया। मैंने कहा कमाओ या मत कमाओ, आपको ब्राह्मण के जैसा काम करना है, पठन पाठन यजन याजन। मैंने कहा इसका मतलब क्या हुआ? बोला पढ़ना पढ़ाना है, है ना, तो आप पढ़ो और पढ़ाओ लोगों को, क्योंकि आप शिक्षा दोगे, ये आपका काम है। आप भगवत गीता और बिजनेस इन दोनों को जोड़ के लोगों को शिक्षा दो।
ओके।
तो फिर मैंने वो सब करना शुरू किया, प्रयास किया। <clears throat> एक्सपीरियंस नहीं था, तो मैंने <clears throat> क्योंकि मारुति में जानता था तो मुझे एंट्री मिल गया था, लेकिन पहले से ही वहाँ जमे हुए बहुत सारे कॉर्पोरेट ट्रेनर्स हुआ करते थे। तो उन दिनों मारुति में झगड़ा चल रहा था वर्कर्स का और मैनेजमेंट का, और उसको मैंने भगवत गीता के माध्यम से सुलझाया था। और वहाँ मैंने प्रोग्राम लॉन्च किया था management principles from Bhagavad Gita. तो पहली बार वर्कर्स और मैनेजमेंट ने गले लग करके, यूनियन ने और मैनेजमेंट ने गले लग करके प्रोग्राम अटेंड किया, बड़े खुश हुए कृष्ण के प्रिंसिपल्स को सुन के। वहाँ से प्रगति मिली, वहाँ से मेरे को best corporate trainer in India का अवार्ड मिला। उसके बाद फिर और कॉर्पोरेट्स बुलाते गए, बुलाते गए, बुलाते गए, बुलाते गए। पर 2018 में तब तक मेरे वीडियोज़ आने लगे, तो मैं कमेंट बॉक्स को पढ़ के रियलाइज़ करता था कि छोटा व्यापारी बार बार पूछ रहा है, उसके लिए कुछ उपाय नहीं है। तो फिर हमने 2019 में बड़ा बिजनेस की स्थापना करी और वहाँ से हमने फिर वी थॉट कि हम कैसे इसको हम गहराई से इसको पकड़ें और छोटे व्यापारियों के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें। और इसमें तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं कि अफोर्डेबल हो, अवेलेबल हो और एस्पिरेशनल हो। एस्पिरेशनल मतलब किसी ऐसे व्यक्ति से आप सीख रहे हो जिसने बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स को सिखाया हो, अफोर्डेबल हो, अफोर्ड कर सकें, अवेलेबल हो उनके लिए, उनको ख़रीदने में सीखने में बहुत ज़्यादा कठिनाई ना हो। तो मैंने कभी किसी मंच पर जाता भी हूँ तो वो बोलते हैं कि you got to speak in English and the program is for English audience. तो मैं टेक्निकली स्टेज पे जाके बोल देता हूँ, as an identity I am a Hindi speaker, so now that you don't know Hindi, my request would be that you learn Hindi. If you can understand Hindi, fantastic, but I won't go against my identity that I have been building for a long time for my Hindi audience.
Coincidentally आज हिंदी दिवस भी है।
आज हिंदी दिवस भी है जी।
<laughs> चलिए, तो हिंदी दिवस की भी शुभकामनाएं आपको।
धन्यवाद
इसी बीच में जब आपने कहा कि आप बहुत सी ऐसी जगहों पर जाते हैं, बातें करते हैं, इसी में एक और विवाद आपके साथ जुड़कर चला आता है।
जी।
कुछ डॉक्टर्स नाराज़ हुए थे आपसे।
हाँ, तो बहुत पुरानी बात है, ये 2018 की बात है।
ओके।
तब मैंने एक वीडियो बनाया था डॉक्टर्स के लिए, डॉक्टर्स के लिए नहीं ऑडियंस के लिए बनाया था कि कैसे मैल प्रैक्टिसेस होती हैं। अब ankit avasthi जी, आप पढ़ाई के क्षेत्र में बहुत काम कर रहे हैं। मेडिकल की पढ़ाई बहुत महंगी हो गई है। आज 30 से 40 लाख रुपया पर ईयर मेडिकल की सीट में आपका दो ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ तक जो भी जा रहा है, वो सबको महंगी सीट लेनी पड़ती है। दो दो करोड़ रुपए एम एम बी बी एस के लिए खर्च करने पड़ते हैं और उससे भी फ़ायदा नहीं होता। फिर आपको एम डी भी करनी है और आगे पढ़ाई करनी है, बहुत महंगा है। और जब डॉक्टर्स आते हैं तो कोशिश करते हैं कि कैसे इसको रिकवर करें इस पैसे को। तो स्केल करते वक्त वो स्केल करने के मॉडल्स पे काम करने की जगह मैल प्रैक्टिसेस में चले जाते हैं। अब डॉक्टर देवी शेट्टी 1994 में भी अस्सी हज़ार रुपये में हार्ट सर्जरी कर रहे थे, आज 2024 में अस्सी हज़ार रुपये में ही हार्ट सर्जरी कर रहे हैं तीस साल के बाद भी। उसका रीज़न है कि उन्होंने उसको स्केल करना सीख गए थे। डॉक्टर्स नहीं सीख पाए सारे के सारे डॉक्टर्स, क्योंकि ये प्रोफेशनल्स का फील्ड है। जितना पेशेंट देखूंगा, जितना मैं ऑपरेशन करूंगा, उतना पैसा कमाऊंगा, उससे ज़्यादा नहीं। There is no passive income in this, क्योंकि आप टाइम ट्रेडिंग कर रहे हो, आप अपने समय का इस्तेमाल कर रहे हो। तो मैंने डॉक्टर्स की मैल प्रैक्टिसेस को उसमें कवर किया। तो ये केस साकेत कोर्ट में गया था। आइए मैंने मेरे खिलाफ पचास करोड़ का मानहानि का केस डाला था मेरे ऊपर। उससे पहले अक्षय कुमार जी की भी एक मूवी आई थी जो डॉक्टर्स की मैल प्रैक्टिस को डिस्कस, उन पर पाँच करोड़ का डाला था, हम पे पचास करोड़ का डाला था। एक्चुअली वो हो ये रहा था कि वो वीडियो के पीसेस कट के बहुत वायरल हो गए थे। और पर वो केस में फिर जज साहब ने सम्मन भी नहीं किया था हमको, उन केस खारिज कर दिया। जज साहब ने बोला कि मैंने वीडियो पचास बार देखा है, अपनी जजमेंट में लिखा अठारह पेज की जजमेंट में कि रावण भी लर्नेड स्कॉलर था और डॉक्टर भी लर्नेड स्कॉलर है, बट ना तो ये रावण डिसाइड करेगा कि वो एथिकल है, ना डॉक्टर डिसाइड करेगा, ये जनता डिसाइड करेगी। And in democracy Vivek Bindra has the right to speak and he has spoken only things which are actually published already. जो चीज़ें पहले पब्लिश हो चुकी है मैंने वो बोला है। दूसरा, आ, मैंने किसी का नाम नहीं लिया, तो किसी को डिफेम नहीं किया था मैंने, तो इसलिए केस वो हम जीत गए थे, वो बात ख़त्म हो गई थी। वही डॉक्टर्स जो बाद में जो पहले हमारे खिलाफ थे वही हमारे लीडरशिप फनल में भी आए, प्रोग्राम्स भी अटेंड किए, उनके लिए हमने ज़्यादा समय लगाया, उनको ज़्यादा हेल्प करी कि वो ऐसे प्रैक्टिसेस बिल्ड कर सकें जिससे एक आम आदमी को वो इलाज कर सकें और ख़ुद भी कमा सकें।
नाम तो आपका भी नहीं लिया था एक वीडियो में,
हम्म।
फिर आप क्यों नाराज़ हो गए थे?
उनके और हमारे बीच की जिनका आप बात शायद करना चाह रहे हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग सब दूर हो चुकी हैं, वो अपने वीडियो डिलीट कर चुके हैं, हम अपने वीडियो डिलीट कर चुके हैं, सब बात खत्म हो गई। So we are not memory driven. वो भी वैल्यू क्रिएट कर रहे हैं और हम भी अपना प्रयास कर रहे हैं भवानी कृपा से।
उस घटना से आपके जीवन पे क्या असर पड़ा?
हम्म, उस घटना से ना एक बात समझ में आती है ankit avasthi जी, आप आज दिल्ली में आए हो, जयपुर से आए हो, आप एक गाड़ी पे आए हो गए, आप बाय रोड आए हैं, बाय रोड आए हैं, तो आपको आपकी गाड़ी में ब्रेक है, गाड़ी में ब्रेक क्यों होती है?
हम्म। हम्म। दुर्घटना से रोकने के लिए।
दुर्घटना से रोकने के लिए। गाड़ी में ब्रेक होती है दुर्घटना से रोकने के लिए। अगर सामने दुर्घटना हो रही हो तो आप ब्रेक लगा दो, ठीक है।
इसका एक और आपको व्यू पॉइंट दूँ मैं, गाड़ी में ब्रेक इसलिए होती है कि ताकि आप गाड़ी तेज़ चला सको,
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर मान लो ankit avasthi जी आपकी गाड़ी में ब्रेक नहीं है तो आप पाँच की स्पीड पे भी नहीं चला सकते, एकदम दरवाज़ा खोल के उतर के रुकना पड़ जाएगा आपको अगर कोई आगे आ गया तो। पाँच की स्पीड पे नहीं चला सकते हम। लेकिन अगर आपका ब्रेक है और आप अस्सी की स्पीड पे चल रहे हो तो आप कॉन्फिडेंट हैं कि जब कुछ सामने आएगा मैं गाड़ी रोक दूंगा, ब्रेक है मेरे पास, तो मैं स्पीड पे चलाने में कॉन्फिडेंट हूँ। तो गाड़ी में ब्रेक इसलिए होती है कि आप स्पीड पे चला सको, कोई समस्या नहीं है। तो ऐसी अगर ब्रेक आई तो इसीलिए आई कि हमारी स्पीड और बढ़ सके। आज अगर दो पाँच सौ करोड़ के रेवेन्यू पे अगर हमारे को लर्निंग्स मिली, अच्छा ये रहा, मैं आपको बताता हूँ एक और लेसन मिला मुझे। मैं एक बड़े व्यापारी से मिला था दो हज़ार आठ में, उन्होंने मुझे एक बात सिखाई, बोला ये फायर एक्सटिंग्विशर लगे हुए हैं, ये फायर एक्सटिंग्विशर लगाने के बाद दो तरह के लोग होंगे, एक होएगा नहीं नहीं ज़रूरी है लगाना, लगा लिया, एक होएगा अरे हाय आग तो लगी नहीं, पैसे बेकार हो गए, फायर एक्सटिंग्विशर लगा दिया आग लगी नहीं, पैसे ख़राब हो गए, तो देखो यार इतने पैसे लगा रखे हैं, आग नहीं लग रही अब कोई, अब इसके पैसे कैसे वसूलूँ। तो आपने, उन्होंने बोला कि कई बार आग लगा के आप पैसे वसूल नहीं करते, लेकिन जिस दिन आग लग जाएगी सब वसूल हो जाएगा। हमने कंप्लाइंसेस पे बहुत काम किया था उसी लेसन को लेके कि अपने कंप्लाइंसेस को मजबूत रखो। तो कई बार मेरे टीम मेंबर मुझे बोलते थे कि अरे सर इतने महंगे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स क्यों रखते हो, इतना पैसा ले लेते हैं, यही काम सस्ता वाला चार्टर्ड अकाउंटेंट कर देगा, जिसके लिए आप आज बाज़ार में दो करोड़ रुपए दे रहे हो वो काम बीस लाख रुपए में हो जाता है। तो आप, आप मल्टीनेशनल कंपनीज को क्यों लगाया आपने? मैं कहा ताकि वो मेरे कागज़ों को क्लीन रखें, सब चीज़ मेरी गलतियों को बताते रहें, मेरे प्रोसेस को ठीक रखें, मेरे प्रोसेस इंप्रूव करते रहें, मेरे सिस्टम्स इंप्रूव करते रहें, मेरे सिस्टम पे सवाल उठाएं कि आपके सिस्टम में ये कमी है, वो सवाल उठा करके मुझे चैलेंज करें कि नहीं ये dr. Bindra आप गलत कर रहे हो, इसको ऐसे नहीं ऐसे करो। तो जब मेरे पे कोई सवाल उठाएगा, उसकी, उसके पास ये क्षमता है, ये बौद्धिक क्षमता है कि वो मेरे पे सवाल उठा सके, इतनी बुद्धि उसकी विकसित हो चुकी है दुनिया भर की कंपनीज के एक्सपीरियंस से, के पी एम जी हो या अर्नस्ट एंड यंग हो या डिलॉइट हो, तो वो मेरे को ठीक करेगा, मुझे सुधारेगा। और हमारे को जो खुशी मिली वो ये मिली कि हमने टाइमली बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस को अपने साथ रखा था, जिन्होंने हमारे प्रोसेसेस अच्छे रखे। जब ये दुर्घटनाएं हुई तो आनन फानन में अचानक बहुत लोगों ने केस कर दिए हमारे पे, बहुत लोगों ने केस डालने की कोशिश करी या कंप्लेंट डाली पुलिस में। तो हमारी टीम जाती थी, सारे कागज़ उसी व्यक्ति के जा कर के जमा कर देती थी। और तब हमारे को समझ में आया कि देखो यार ये कितना अच्छा काम किया। तो इससे लेसन क्या लिया? लेसन ये लिखा लिया कि शुरू से ही, आज से ही बहुत ट्रांसपेरेंट, बहुत ऑर्गेनाइज्ड और बहुत सिस्टम ओरिएंटेड बिजनेस को बिल्ड करो, ताकि कल को अगर दुर्घटना आएगी तो आप उसको फेस करने लायक हो सकोगे, आप उसको संभालने लायक हो सकोगे। जब आगे बढ़ोगे तो दुर्घटनाएं आएंगी।
आपका बिजनेस बहुत ज़्यादा इमोशंस के साथ ड्रिवन है। आज आपको यूट्यूब पर लगभग ढाई करोड़ के आसपास लोग फॉलो करते हैं और भी डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर आपका बहुत बड़ा, मतलब मैं तो ये कहूँगा इंडिया का सबसे बड़ा, अगर किसी को बिजनेस के सेंस में ज्ञान लेना है तो वो यूट्यूब पर आपके द्वारा दिया जा रहा है।
लेकिन इस पूरी घटना ने कहीं ना कहीं आप पर विश्वास से रिलेटेड क्वेश्चंस खड़े कर दिए। आप कैसे इस घटना को देखते हैं जब आपको कोई व्यक्ति किसी तरीके से टीज कर रहा होता है, ट्रोल कर रहा होता है, ट्रस्ट इशू उठा रहा होता है, क्योंकि आपने हर एक दिन अपने आप को इस पूरे काम के लिए झोंका है, ना जाने कितनी ही रातें जो काली की हैं, कितनी मेहनत, कितना खाना पीना, परिवार, सबको कॉम्प्रोमाइज़ करके आदमी, क्योंकि जो कैमरे पर दिख रहा है उसके पीछे की बहुत लंबी चौड़ी मेहनत है, उसके बावजूद जब ऐसी चीज़ें देखते हैं कैसे मैनेज करते हैं?
कल मैं विवेक ओबरॉय जी के साथ बैठा हुआ था, हम पूरा दिन साथ में ही थे, कुछ स्ट्रैटेजीज पे डिस्कशन कर रहे थे। तो मुझसे वो बोले कि भाई अभी भी लोग कमेंट्स करेंगे आपके बारे में, क्योंकि आपका सब किस्सा अभी जो कंट्रोवर्सीज का हुआ वो सब नौ महीने पुराना किस्सा है, नौ महीने हुए हैं तो ये मत सोचना लोग भूल जाएंगे। तो मैंने बोला अब तो लोग भूल रहे हैं धीरे धीरे, हम भी लगे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। अब कितनी सारी हमने जैसे एक कंपनी हमने खरीदी सिटी समोसा, वो समोसा में काम करती है, उसके सौ आउटलेट्स खोले हैं, उसको हम लोग पाँच सौ आउटलेट्स पे लेके जा रहे हैं। एक कंपनी, एक बहुत बढ़िया मुस्लिम जेंटलमैन है, उनकी कंपनी पोशाक लेडीज़ कुर्ती बनाती है, हमने वो कंपनी खरीदी, उस कंपनी को आगे बिल्ड करके लेके जा रहे हैं। ऐसी एक और कंपनी है जो पाइप्स बनाती है, हमने बोली एक कंपनी एपिकेसी हमने ली जो लाइट्स बनाती है अहेड ऑफ कर्व। तो हम शिफ्ट हो गया, बैटल ग्राउंड चेंज हो गया, काम शिफ्ट हो गया, नए लेवल का काम। अगर लोग भूल गए, बोले भूल जाओ ये बात। विवेक जी क्या बोले? बोले आज मेरा किस्सा हुए बीस साल हो गया है, आज बीस साल के बाद भी लोग नीचे कमेंट में लिख देते हैं कि सलमान खान आ गया, है ना। बीस साल के बाद में अगलों की शादी भी हो गई, टूट भी गई, कईयों के रिश्ते बन भी गए, टूट भी गए। और जब उन्होंने मेरी कंट्रोवर्सी देखी थी, अब उनके बच्चे भी हो गए, उनके बच्चों की भी शादी होने लगी है, बोले आज भी लोग लिख देते हैं। डोंट वरी, है ना। ये आपको फोकस कहाँ करना है, जब आप फोकस पे ध्यान दोगे ना तो ये तकलीफ़ें नहीं आएंगी, तकलीफ़ों पे ध्यान दोगे ना तो ज़िंदगी में फोकस वाला गोल नहीं आएगा। तो आप ध्यान किस पे देते हो इंपॉर्टेंट है, किस पे ध्यान दोगे और धीरे धीरे चीज़ें इंप्रूव होंगी। और मैं ये मान लेता हूँ कि अगर मुझसे कोई गलती हो भी जाती है तो मैं तो कोई भगवान थोड़ी हूँ। अगर मैं भगवान होता तो पृथ्वी पर जन्म नहीं लिया होता मैंने, तो मैं भगवान के पास ही होता, आध्यात्मिक लोक में होता। तो हम कमियां गलतियां सबसे हो सकती हैं, पर अच्छी बात क्या ankit avasthi जी, गलती को दोहराओ मत, गलती को दोहराओ मत। आप it is okay to make mistake but it's not okay to keep repeating the same mistake. पर फिर भी मैं अपनी टीम से भी कई बार बोलता हूँ कि ए, एक नहीं दो नहीं, अच्छे लीडर को कम से कम सात आठ बार गलती माफ़ करना चाहिए, क्योंकि एक बिहेवियर चेंज होने में सात आठ बार लग जाता है। मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं अपने से ये एक्सपेक्ट करूँगा कि मैं सात बार गलती करूँ, अपने से जब एक्सपेक्ट करना हो तो एक गलती काफ़ी है, जब भी आए क्राइसिस तुरंत बना दो प्रोसेस, ऐसा प्रोसेस बना दो कि वो गलती रिपीट ना हो। अब हमारे जो वीडियो प्रोडक्शन हेड है यहाँ बैठे हुए हैं साथ में, वो इस मामले के मास्टर है, मैं उनसे सीखता हूँ।
असल में ना सर, यूट्यूब हो या सोशल मीडिया, मुझे एक क्लोज फैमिली जैसा लगता है कि असल में वो परिवार है आपका जो पर्दे के पीछे, कैमरे के पीछे आपको बहुत चाह रहा है, तभी वो आपके साथ खड़ा है और उस इंतज़ार में खड़ा है कि एक दिन ये आकर मुझसे बात करेंगे, मुझसे चर्चा करेंगे। क्या आपको कभी ऐसा लगा कि मुझे आगे के प्रोसेस मजबूत करने हैं, ठीक बात है, मुझे आगे बढ़ना है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इनसे भी चर्चा कर ली जाए कि बताओ भाई कहाँ लगता है कि मुझसे गलती हो गई? ये आपका कॉल है, लेकिन आप बार बार जब इस बात को दोहरा रहे हैं कि गलती हुई है, करेक्शन करो, कुछ गलती हुई है सही करो, तो वो तो परिवार है ना आपका, वो तो वो इन सब चीज़ों के लिए तो बैठा है। वो कहेगा ठीक है सर, हो गई गलती, आप भी आगे बढ़ो, हम भी आपको आगे लेके चल रहे हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो डिस्कनेक्ट फील कर रहा है, उन्हें ये लग रहा है कि ये आगे बढ़ गए, इनकी नज़र में ये एक गलती थी, लेकिन आके बोलो ना, क्योंकि एक बच्चा परिवार में जाकर के ही सबसे पहले स्वीकार करता है कि I am sorry, मुझसे कोई गलती हुई थी, भले ही नहीं भी हुई तो आप बता दो क्या गलती हुई। मुझे ऐसा लगता है कि एक परिवार है जो आपके इंतज़ार में है और वो बहुत हद तक आपसे फिर वही वाला vivek bindra वापस चाहता है।
हम्म,
क्योंकि मैं बहुत सारी ऑडियंस के बीच में जब आपके कमेंट बॉक्स चेक कर रहा होता हूँ, कुछ लोग इस उम्मीद में हैं कि एक बार रियल बाउंस बैक होने वाला है, और वो बाउंस बैक आंख में आंख मिला के होने वाला है, खुले में बैठ के बातचीत करने होने वाला है, कमेंट्स को लेकर के होने वाला है कि आओ बैठ के चर्चा करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
ये आपका से है, बट मैं इसको ऐसे देखता हूँ क्योंकि वो आपका परिवार है।
हम्म।
बाकी आपको ना इतने लोग चाहते हैं,
ये जो पहला आपका था कि आपको लगता है ऐसा, हाँ ये किया जा सकता है, इट्स अ गुड आइडिया, ये किया जा सकता है।
है ना।
और कभी आप दिल्ली अगर आते हैं तो आपके साथ मिलके ही हम एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं और सबको माइक देते हैं ओपन में, <laughs> है कि नहीं, और सबसे पूछते हैं क्या।
हम्म। मेरा सौभाग्य है सर अगर ऐसा होता है। बिल्कुल। इवन सर हम कमेंट बॉक्स में जो कमेंट्स आ रहे हैं ना, आने दीजिए। देखिए आपके अपने हैं ना सर, जो आपको अपना समझ रहा है, जिसने आपको अपने जीवन से निकाल ही दिया, उसकी तो बात भी क्या करनी। लेकिन जो आपका अपना है, वो गुस्सा है ना, वो गुस्सा भी आपका अपना है। कहते हैं सबसे अच्छा प्रेमी आपका सबसे बड़ा दुश्मन बनता है। वो प्रेमी से पूछो कि भाई बैठना यार, क्या बात है, चल बता।
हम्म,
मुझे ऐसा लगता है, मतलब ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, आप मुझसे ज़्यादा एक्सपीरियंसड हैं, लेकिन अगर ये से कहीं भी मैटर करता है तो इसे कंसीडर करने की आवश्यकता है।
हम्म, हम्म,
इसी बीच में लेकिन एक और प्रश्न, आपके इस पूरे कालखंड में, क्योंकि आपकी तबीयत भी ख़राब हुई, एक बार पहले भी मिलने का मुझे आपसे अवसर मिला था।
हम्म, हाँ, हाथ की सर्जरी हुई थी तब मिले थे आपसे।
हाँ, हाथ की सर्जरी हुई थी, मैं आपसे मिलने हॉस्पिटल आया था।
हम्म,
मैंने आपको बहुत तनाव में भी देखा है, क्योंकि आप जिनसे इमोशनली कनेक्टेड है ना, वो आप पर जब सवाल उठाते हैं आदमी टूटता है कि नहीं यार मैं ऐसा नहीं था, तुम मुझे गलत समझ रहे हो, लेकिन मैं कह नहीं पा रहा हूँ तुमसे।
हम्म, हम्म,
चलो ठीक है, आप कैमरे पर अब तक नहीं आए।
हम्म।
आपके इस दौर में आपके सबसे नज़दीक कौन था?
बहुत लोग थे, यही तो खुशी की बात है, बहुत लोग थे। मतलब मेरे को तो मेरे नज़दीक के लोग बहुत ज़्यादा मिले।
मैं तो बहुत सारे, बहुत नहीं, आर्काइव की बातें नहीं है।
कुछ ऐसे लोग जिनका नाम कैमरे पर लें, शायद वो हमेशा के लिए एक आर्काइव बने।
मैं तो उनसे कुछ का नाम लेकर के कुछ जिनका नहीं लूँगा उनका क्यों अपमान करूँ। आ, पर बहुत मेरे लिए सबसे बड़ा सौभाग्य की बात यही थी, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ते गए वैसे वैसे एक तो दो चीज़ें हुई।
हम्म
एक, मेरे जितने पुराने दोस्त रहे वो भी अपनी लेवल ऑफ मैच्योरिटी बहुत बिल्ड करते चले गए, बहुत बहुत मैच्योर हो गए हैं। और दूसरा, मेरे दोस्त ही हमेशा वही रहे। मेरी तकलीफ़ भी है ये, लेकिन इस तकलीफ़ का मुझे फ़ायदा मिला कि मैं अकेला रहना पसंद करूँगा पर एवरेज आदमी के साथ नहीं रहता। अगर किसी की भी मानसिकता एवरेज है तो मैं ऐसे आदमी के साथ उठता बैठता ही नहीं। तो तुम हमारे को रेजिलियंस जो बिल्ड करते हैं हम, जो हम रेजिलियंस बिल्ड करते हैं, जैसे विवेक ओबरॉय की मैं बात कर रहा हूँ तो उनकी कोई गलती थोड़ी थी, उन्होंने कुछ गलत थोड़ी किया था, उनको बायकॉट किया गया ना, बुरा भला बोला गया। एक आदमी ज़्यादा अच्छा है, वो ज़्यादा पॉपुलर है, उसने बायकॉट ही तो किया था ना उनको आकर के, विवेक ओबरॉय को पब्लिकली, उनको काम मिलना बंद हो गया, सब मिलना, उनकी गलती क्या थी उसमें, क्या गलती थी? अभी वो क्या बोले आके लोगों को, पर वो अकेले में बैठ करके रोए भी, तकलीफ़ में भी रहे, परेशान भी रहे कि यार मेरे को काम ही नहीं दिया जा रहा है, मेरे को सबने बायकॉट कर दिया है, मुझे बिजनेस ही नहीं मिल रहा, मैं कैसे करूँगा बिजनेस, कैसे अब मैं आप आकर के दोबारा कोई मूवी करूँ, अच्छे अच्छे लोग भी मुझे काम नहीं दे रहे हैं। तो वो एक बड़े परेशानी के फेज़ में गुजरे। लेकिन आ, उसी परेशानी के फेज़ में उन्होंने क्या किया, वो कैंसर हॉस्पिटल्स जो पीडियाट्रिक कैंसर हॉस्पिटल थे बच्चों के, वहाँ उनकी मदर उनको ले गई और वहाँ ले जा कर के उन्होंने जब औरों का दुख देखा और उन बच्चों का दुख देखा जिनको कैंसर है, उनके लिए उन्होंने टॉय बैंक शुरू किया। तो मुझे लगता है कि हर बारी सोशल मीडिया पे या न्यूज़ में जो आप देखते हो वो एक्चुअली सच नहीं होता है। और मैं कितने सारे लोगों को जानता हूँ ऐसा, पर अगर आप फंस जाते हो उसमें किसी दिन, क्योंकि ये इसको सच मानने से हम एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। कितने सारे teenager social media influencer suicide कर गए अब पिछले कुछ समय में। क्यों? क्योंकि लोगों ने ट्रोल किया उनको, कुछ भी ट्रोल किया वो सुसाइड कर गए। अब now not everybody is like that Kashmiri gentleman Deepak Kalal. Now now Deepak Kalal की तरह नहीं है सबके सब। तो दीपक कलाल इज़ इम्यून्ड कि उनके बारे में लोग बुरा भला बोल रहे हैं, वो वीडियो में कुछ गलत कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, अभी मैं उसको जज नहीं कर रहा, वो बात सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, मैं उसको जज नहीं कर रहा। पर Deepak Kalal is immune, not everybody is immune. हर एक आदमी अपने खिलाफ इतनी सारी गाली नहीं सुन सकता है। तो आपकी और मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि अगर आप आगे बढ़ रहे हैं और आपको बहुत कई बारी आपकी गलती हो सकती है, कई बारी नहीं भी होगी। हमारी कैसे नहीं थी इस केस में, वो हमारी के अंदर सारी कोर्ट की प्रक्रिया हुई और सारी प्रक्रियाओं में एविडेंसेस, सारे पेपर्स, सब कुछ सबके लेने और फिर कोर्ट के जजमेंट्स आने, जजमेंट्स को ऊपर तक जाने में वो कंप्लीट हुआ। पर या मैं अगर निकल गया, मैं एक चीज़ सीखी इन सबसे। मैं आपको बताता हूँ, निधिन वॉल्सन आईपीएस ऑफिसर हैं, आडमुख कैडर के, गोवा में एसपी थे क्राइम के, उनको दो बार कैंसर हुआ, 2021 की बात बता रहा हूँ, दो बार कैंसर, ब्लड कैंसर। इतना बुरा हाल था कि अपने आप को काटते थे, इतना दर्द होता था, खुद को काटते थे बैठ के। फिर उनके साथ में कोई संगी साथी आता था, कहता था मेरे को काट लो, फिर वो उसको काटते थे जोर से क्योंकि दर्द नहीं टॉलरेट होता था। तो इन दोनों के केसेस से मैंने क्या सीखा मैं आपको बताता हूँ। ये जो गोवा के मैं आपको एसपी बता रहा हूँ ना, इन्होंने वही 2021 के अंदर 113 किलोमीटर की ट्रायथलॉन जीती। वही जब पूरा शरीर खत्म हो चुका था, वजन खत्म हो चुका था, बाल उड़ चुके थे, गंजे हो चुके थे, चेहरा काला पड़ चुका था, सड़ चुका था पूरा शरीर, उस शरीर के साथ उठे। 10 बजे अपने एसपी की नौकरी करने भी जाते थे, सरकारी नौकरी पुलिस ऑफिसर ही करने जाते थे क्राइम डिपार्टमेंट में, लेकिन सुबह 4 बजे से 9:30 बजे तक समुद्र में तैरते थे, साइकिल चलाते थे, रनिंग करते थे, समुद्र में तैरते थे, साइकिल चला। ट्रायथलॉन में 3 चीज़ें हो गई ना। उसी साल ट्रायथलॉन जीता उन्होंने। मैं पूछा कैसे किया आपने? तो दोनों का एक कॉमन आंसर है, अपने आप को पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव ऑल्टरनेट एंगेजमेंट दो। 4 शब्द हो गए, पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव ऑल्टरनेट एंगेजमेंट दो। मैंने क्या किया? मैंने भी यही किया, पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव ऑल्टरनेट एंगेजमेंट दिया। विवेक ओबरॉय ने क्या किया? टॉय बैंक्स बनाने शुरू कर दिए बच्चों के, बच्चों के लिए शेयर्ड हॉस्पिटल बनाने शुरू कर दिए, शेयर्ड बेड्स बनाने शुरू कर दिए। आ, वो जो वो थे क्या बोलते हैं, बाहर हॉकर हुआ करते थे, आ, चाय वाला, पकौड़े वाला, समोसे वाला, उसको लोन्स देके उनकी सप्लाईज को कॉमन करके उनके बिजनेस को ईजी करना शुरू कर दिया। मज़ा आने लगा उनको। पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव ऑल्टरनेट एंगेजमेंट। इन्होंने क्या किया? इन्होंने अरबिक सीखनी शुरू कर दी पुलिस वाले जेंटलमैन ने, पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव ऑल्टरनेट एंगेजमेंट। इन्होंने क्या किया? मैराथन रन, रन करना शुरू कर दिया, पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव ऑल्टरनेट एंगेजमेंट। ऐसा होएगा कि आपके साथ में आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगा रहा होगा, तो क्या करो आप उस समय, आपको दो बातें हैं, या तो अगर आपकी गलती है तो आपको गुस्सा करने का अधिकार नहीं है। ये तकलीफ़ें आई, कंट्रोवर्सीज आई, हम सारी कंट्रोवर्सी जीत तो गए, लेकिन बहुत सारे अपने दिख गए, बहुत सारे अपने दिख गए मुझे, जिनको शायद इतने दिन में वो मेरे अच्छे समय में नहीं थे, लेकिन बुरे समय में आ गए। अक्षरधाम मैं मंदिर कभी गया नहीं, लेकिन अक्षरधाम में 71 सन्यासियों ने मिलकर के 10 दिन तक जल पे व्रत रख के मेरे लिए यज्ञ किया। बहुत बड़ी बात थी। अयोध्या में जिन्होंने मंदिर की स्थापना करी, ये 12 ब्राह्मण थे जिन्होंने अयोध्या में राम मंदिर की स्थापना करी। उन्होंने 12 लोगों ने 2 दिन तक बैठ करके सुबह से रात तक 8-8 घंटे मेरे लिए यज्ञ किया। मेरे बोलने पे नहीं किया इन सब लोगों ने।
इस्कॉन मंदिर, यहाँ तो मैं कई बार गया हूँ, बहुत जाते रहा हूँ। वहाँ पे पूरे देश भर में बहुत सारे संतों ने यज्ञ किया, व्रत रखे के ठीक हुए, बाहर निकले इन सब चीज़ों से, टेम्प्रेरी चीज़ों से। मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त, मेरे ऑफिस के लोग, कितने सारे लोग मेरे चैनल पार्टनर साथ में खड़े हो गए कि सर हम आपके साथ हैं, आप अकेले नहीं हो, टेंशन मत लेना, वी ट्रस्ट यू. जब कोविड था तो कोविड के समय में हमने किसी एम्प्लॉय की सैलरी रोकने के बजाय हमने डेढ़ डेढ़ गुना सैलरी बढ़ा दी सबकी। तो उन्होंने वो फेज़ भी देखा था। जब लो फेज़ आया पूरे देश में भी, बिजनेस में भी, तब भी हमने कभी ऐसा नहीं हुआ। बीच में बहुत टाइम ऐसा है मेरा बिजनेस वास्तव में लो हो गया बहुत, क्योंकि जो आपने बोला लोग जज कर लेते हैं, मानने लग जाते हैं, उनको विश्वास होता है, जो चीज़ बार बार दिखाओ, बार बार दिखाओ, बार बार दिखाओ, बार बार दिखाओ, लगता है हाँ ये बात सही है। मैं इसका उदाहरण दिया था एक बार, मेरे यहाँ एक लड़का रामचरण, वो छतरपुर से है, वो जगह मध्य प्रदेश में आती है जहाँ बागेश्वर महाराज यहाँ के रहने वाले थे। मैंने उससे पूछा एक बारी, मैंने कहा आप छतरपुर से, तीन साल पुरानी बात है, ढाई साल पुरानी बात। मैंने कहा ये बागेश्वर महाराज कैसे व्यक्ति हैं? संत हैं, भगवान की तरह हैं, सबका पर्चा खोल के सच सच बता देते हैं, मैं तो कितनी बार गया हूँ वहाँ पे, अरे भगवान के बराबर है। एक टाइम आया जब मीडिया ने अचानक कोई अबाउट पच्चीस तीस दिन तक उन पर लगातार अटैक किया था, टा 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 टा, left right centre left right centre left right, बहुत बोला उनके बारे में, इतना बुरा भला बोला और बोला इसकी पोल खोल दी, बर्बाद कर देंगे, ये तो झूठ है, पाखंड है, ड्रामा है, सब है, पैसे लूट रहा है, यहाँ पे देखो कोई अस्पताल नहीं बन रहा, कह रहे कैंसर अस्पताल बनाऊंगा, किधर है अस्पताल, ये तो इतना पैसा ले रहे हैं, इनके अपने रिश्तेदारों के होटल हैं, ये वहाँ कमाई का अड्डा बना रखा है इन्होंने, झूठी विद्या है, ये विद्या तो इस लड़की में भी है, कोई लड़की भी आ गई थी जिसने आकर के बातचीत किया, ये तो हाँ मेंटलिस्ट थी जो भी थी, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, इनके पास भी है, ऐसा क्या है बागेश्वर महाराज के पास, कुछ नहीं, यंग लड़का है, बेवकूफ़ है।
हम्म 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 हम्म। एक मेंटलिस्ट थी। हम्म।
तो फिर अब इतना बोला, मैंने फिर बुलाया रामचरण को, रामचरण हमारे यहाँ माली है, मैं कहा यार क्या लगता है? कह रहे सर शक तो मुझे पहले से ही था।
हम्म हम्म
क्या बोला? शक तो मेरे को पहले से ही था, कुछ तो गड़बड़ है। फिर बागेश्वर महाराज आए, ता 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 ता, सारे न्यूज़ चैनल के पर्चे खोल दिए, सबको थक बोला टाल ठोक के जवाब दूंगा, जाओ, खूब जवाब दिया, बहुत दिन चला। Every talk is a talk of a town only for few days, then a new talk comes and that become the talk of a town. उन्होंने सबको जवाब दे दिया दबा के, वापस लग गए अपने सेशन में। मैंने फिर रामचरण को बुलाया, मैंने कहा क्या लगता है? क्या सर देखो जो भी मीडिया में दिखाया जाता है सब सच नहीं होता, तो मुझे एक्चुअली शक नहीं था, मुझे तो विश्वास था कि वास्तव में संत हैं, ये संत ही हैं। मैं बीच में थोड़े दिन मैं भटक गया था, मैं देखा कि मीडिया का नैरेटिव चेंज होते होते वो तीन बार चेंज हुआ, पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार। तो आपके साथ हुआ ये, आप अपनों के पास गए, यकीन मानिए उस मामले में मैं बहुत सौभाग्यशाली रहा। मेरे पास अपने जो लोग थे उन्होंने बहुत सहयोग किया मेरे को, बहुत मदद करी। और कभी कभार कुछ मित्र आपके ऐसे भी होंगे जो आपके लिए कर्ण बन जाएंगे, अगर तू सही है तो भी तेरे साथ है, तू गलत है तो भी तेरे साथ है।
कुछ मित्र आपके ऐसे होंगे जो आपको जज ही नहीं करना चाहेंगे, कुछ ऐसे होंगे जो चेक करेंगे, भाई आपने ठीक किया मैं आपके साथ खड़ा हूँ, आप ठीक किया मैं धर्म की तरफ खड़ा हूँ, आपके साथ खड़ा हूँ। पर जब सारी चीज़ें पता चली, सब चीज़ें देखी, उसका वेट करने के बाद कोई साथ आया। मेरे केस में मैं सौभाग्यशाली था, बहुत सारे संतों ने अलग अलग जगह पे, दोस्तों ने, मित्रों ने, सबने बहुत सहयोग किया, बहुत अच्छे से हम निकल के आए इसमें से।
आप बहुत लकी हैं सर कि आपको ऐसे लोगों का साथ मिला।
मैं बहुत लकी हूँ, बहुत लकी हूँ, ख़ास तौर से इसलिए बहुत लकी हूँ क्योंकि राम भद्राचार्य जी महाराज, जिन्होंने अयोध्या मंदिर के विषय में बहुत काम किया, आपको पता है, वो मिले। उसी दौरान मुझे बागेश्वर महाराज मिले, उन्होंने, वो पहले से ही मिल रहे थे लेकिन उन्होंने फ़ोन करके बातचीत करना शुरू किया मुझसे। और इतने सारे संत एक के बाद एक, एक के बाद एक, श्री श्री रविशंकर हिज होलीनेस, उनके यहाँ से मेरे को, उनको फ़ोन आया, उन लोग की टीम का फ़ोन आया, उनका खुद का फ़ोन, डोंट वरी. तो मैं इन सारे के सारे संतों को, मित्रों को आज मतलब मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ और बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि जिन्होंने हम आगे बढ़ाया और बोले कि और, और मैं उसी वजह से ये चार चीज़ें कर पाया।
आज आपकी स्टोरी में अभी जैसे बागेश्वर धाम का जिक्र हुआ, बागेश्वर धाम के बारे में पहले प्रश्न उठे, बाद में जब परसेप्शन बदला लोगों का कि साहब बागेश्वर धाम हो सकता है गलत हों, बाद में वो खुद जवाब देने गए, फिर परसेप्शन बदला कि नहीं वो सही हूँ। इसी का जिक्र मैंने शुरुआत में किया था आपसे कि आपको लेकर के एक परसेप्शन था, लोगों के दिमाग में संभवतया थोड़ा डिफ़िकल्ट फेज में गया, उसके बाद में फिर आप जवाब देने बाहर आए, परसेप्शन फिर बदलेगा और जो ट्रुथ है वो हमेशा प्रिवेल करेगा। यही मेरी आपके लिए शुभकामनाएं भी हैं, क्योंकि लोग असल में उन्हीं vivek bindra को चाहते हैं जिन्होंने लोगों को बिना पैसे व्यापार करना सिखाया, उन्हीं को चाहते हैं जिन्होंने उनके लो टाइम्स में मोटिवेट करना सिखाया।
धन्यवाद, धन्यवाद जी। अभी देखो ना, टेन डे एमबीए हमने लॉन्च किया उस समय जब ये सारा क्राइसिस आया था, तो एक सोशल मीडिया पे एक जेंटलमैन आए, बड़े पॉपुलर जेंटलमैन हैं, उन्होंने आके बोला दस दिन में एमबीए करा रहा है ये, दस दिन में एमबीबीएस भी करा देगा, ये दस दिन में पीएचडी भी करा देगा, दस दिन में आईएएस ऑफिसर भी बना देगा, ये दस दिन में सब कर देगा, ये तो क्या है, ये क्या है, नौटंकी, झूठ, ड्रामा। अब क्या कर रहे थे आप, जब आपका कठिन समय होता है, चारों तरफ से अटैक होता है। अब वो पढ़ नहीं रहा, लिखा हुआ है माई बिजनेस एसोसिएशन, वो मेरे वीडियो नहीं देख रहे जिसमें मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये मैनेजमेंट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, यहाँ कोई डिग्री डिप्लोमा नहीं दिया जा रहा है, आपको फ्री में शिक्षा दी जा रही है, फ्री की शिक्षा लीजिए आकर के अगर आपको वैल्यू मिलती है तो, औरों को भी बांटिए अगर आपको वैल्यू मिलती है तो। हम एमबीए जैसी पढ़ाई अपनी ऐप पे एक एसोसिएशन बिल्ड कर रहे हैं आपका, जहाँ पे आके आप एक दूसरे से चर्चा कर सको, एक एसोसिएशन बिल्ड कर सको, इसको बोलते हैं माई बिजनेस। अपने वीडियो में बता रहे हैं हम, हम शुरू के क्या बोलते हैं उसको, डिस्क्लेमर, डिस्क्लेमर में बता रहे हैं, लैंडिंग पेज पे बता रहे हैं, ऐप पे बता रहे हैं, कंटेंट के अंदर बता रहे हैं, टेस्ट पेपर में बता रहे हैं, क्वेश्चन पेपर में बता रहे हैं, रीडिंग मटेरियल दे रहे हैं साथ में, लोग डाउनलोड कर रहे हैं, किताबें सैकड़ों सैकड़ों पेज की हमने फ्री में दी, डाउनलोड करी लोगों ने। लेकिन क्या है, क्योंकि इसने बोला, इसने बोला ये गड़बड़ है, इसने बोला, इसने बोला एमबीए नहीं हो सकती, गड़बड़ है। तो वो एक समय था, वो एक टेम्प्रोरी फेज था।
जब भी इनको निधिन वॉल्सन, जिनकी मैं आज बात कर रहा था, मुझे कोई उनसे पैसे नहीं लेने हैं, मैं कोई कमर्शियल प्रमोशन नहीं कर रहा उनका, वो एक सरकारी अफसर है, पर उनकी स्टोरी इंस्पिरेशनल लगी मुझे। हमारे ऑफिस आए थे मैंने, वो बोले कि मेरे को एक बूढ़ी औरत मिली जिसको कैंसर था, तो बोली कि ना कैंसर से, से आपको शरीर से नहीं लड़ना है, दिमाग से लड़ना है। तो एक बार मैंने बहुत पहले अरुणिमा सिन्हा के लिए बात बोली थी कि इंसान विकलांग शरीर से नहीं होता है, मन से होता है। अगर मन से विकलांग हो गया तो परमानेंट विकलांग हो गया। और ankit avasthi जी, जब आप भी आगे बढ़ोगे और आगे जाओगे, कल को मेरे एक बार शिक्षा गुरु ने बताया, आप स्टूडेंट्स को पढ़ाते हो, हुँ?
Okay sir. हम्म हम्म
एक दिन एक स्टूडेंट आएगा आपके पास, बोलेगा आप मेरे लिए भगवान के समान हो, ठीक है, आपकी बहुत तारीफ करेगा, बहुत तारीफ करेगा, बोले भगवान के पाँव छुएगा आपके।
हम्म।
उसी कुछ दिन बाद आएगा, फिर आपके मुंह पर लात मारेगा। लालची आदमी है, व्यूज़ के लिए करता है, पैसे के लिए करता है, यूट्यूब में मोनेटाइज करता है, कोर्स बेच रहा है, आपको गाली देगा क्योंकि उसको कुछ रिजल्ट नहीं मिल पाया किसी कारण से, मुंह पर लात मारेगा आपको। फिर 20 दिन के बाद, 20 हफ्तों के बाद वही आदमी दोबारा आएगा, बोला I am sorry sir, मुझसे गलती हो गया, मुझे आपको उस दिन ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। आपके पास स्टेबिलिटी होनी चाहिए उन तीनों स्टेजेस को हैंडल करने की। आप वो तीनों स्टेजेस को अगर हैंडल कर सके तो ऐसी सिचुएशंस को पार करने के बाद then you will be able to cross a new bridge.
Gita का एक श्लोक है इस पे, वो बताएं आप।
बहुत सारे श्लोक हैं इस पर, पर आप शायद बोल रहे हैं शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमानयो, या आप अगर छठे अध्याय पे चले जाएं, जो छठे अध्याय का श्लोक है ये, इसमें और भी श्लोक है छठे अध्याय में, तो
स्थिर भाव को लेकर के कि व्यक्ति को सदैव स्थिर प्रज्ञ रहना चाहिए।
वो है स्थित प्रज्ञा से का भाषा। अर्जुन का प्रश्न है कि स्थित व्यक्ति की व्यक्ति की प्रज्ञा, उसकी इंटेलिजेंस कैसी है, ये दूसरे अध्याय का श्लोक है। तो भगवान बताते हैं कि स्थित व्यक्ति जिसकी प्रज्ञा, जिसकी इंटेलिजेंस स्टेबल है, जिसको हम बोलते हैं गीता इन एक्शन सीरीज में कि सुख में उछले नहीं, दुख में फिसले नहीं। पर अगर आपको मेंटली स्टेबल होना है और तो आप गीता पढ़ना चाहते हैं तो छठा अध्याय लीजिए। छठा अध्याय ध्यान योग पे है। वो अगर आपको संस्कृत पढ़ने में मुश्किल आ रही है, तात्पर्य मत पढ़िए, श्लोक मत पढ़िए, खाली अनुवाद अनुवाद पढ़ लीजिए हिंदी का, अंग्रेजी का पढ़ सकते हैं। जैसे अभी चांस की बात है, मेरे हाथ में अंग्रेजी की गीता है, मेरे पास हिंदी की भी रहती है, मैं गीता सबको बांटते रहता हूँ। पर आप, आपको जो लैंग्वेज कंफर्टेबल हो पढ़िए, उर्दू कंफर्टेबल हो उसमें पढ़िए, पंजाबी कंफर्टेबल हो उसमें पढ़िए। छठा अध्याय ले लीजिए अगर माइंड अनस्टेबल हो रहा हो। जैसे भगवान कहते हैं बंधुरात्मनस्तस्य येन आत्मनैवात्मना जिता अनात्मनस्तु शत्रुत्वे वर्तयतात्मैव शत्रुवत। क्या कहते हैं कि जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सबसे अच्छा मित्र है, और जो व्यक्ति मन को नहीं जीत पाया है उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रु है। सबसे बड़ा मित्र सबसे बड़ा शत्रु उसी कैसे बनता है जब आप मन को रेगुलेट कर पाते हो। तो भगवान कहते हैं कि मन को रेगुलेट करना है, मन को कंट्रोल नहीं करना है। जैसे जैसे आप ये ध्यान योग पढ़ते जाएंगे भगवत गीता का, आप देखेंगे कि एक से बढ़कर एक इसके अंदर श्लोक आते हैं जिसमें चर्चा होती है कि कैसे आपको युक्त आहार, युक्त विहार, युक्त चेष्टा, युक्त कर्मा, युक्त स्वप्न, युक्त मतलब रेगुलेटेड, नियमित रूप से करना है। और जितना आप नियमित अपने आप को करते जाएंगे तो आप ऊपर नीचे की जो हवाएं चलेंगी, जो तूफान आएंगे उनको संभाल पाएंगे। इसमें छठे अध्याय में उन्नीसवें श्लोक को आप पढ़िएगा, बहुत अच्छा है। यथा दीपो निवातस्थो न इंगते सोपमा स्मृता योगिनो यत चित्तस्य युंजतो योगमात्मना। यथा मतलब जैसे, तथा मतलब वैसे, जैसे यथा दीपो निवातस्थो, दीपक जो है, वात मतलब वायु, निवात जहां वायु ना हो, दीपक स्टेबल रहता है जहां वायु ना हो। यथा दीपो, दीपक निवातस्थ स्टेबल रहता है। हाँ, ठीक उसी प्रकार स उपमा सोपमा, वही उपमा मैं दे रहा हूं तुम्हें अर्जुन, कृष्ण कह रहे हैं कि वही उपमा मैं तुम्हें दे रहा हूं कि जिस तरह वायु रहित स्थान पर दीपक स्थिर रहता है, ठीक उसी प्रकार योगिनो यत चित्तस्य युंजतो योगमात्मना। जब आप इंटरनली अपने आप को बिल्ड करना शुरू करते हैं तो उस तरह के वायु का तूफान आ भी जाए तो भी आप स्टेबल रह सकते। तो हवाएं चलेंगी लेकिन सूर्य की रोशनी हमेशा रहेगी, हवा आएगी चली जाएगी, सूर्य की रोशनी हमेशा रहेगी। उस हवा को अगर आप मैनेज कर जाते हैं देन यू आर आउट, आप निकल जाते हैं। यही वो औरत ने बोली बात है, कितनी पावरफुल बात है।
आप अपने आप को इतना एनर्जेटिक कैसे रखते हैं?
देखो, एनर्जी आती है आपको पर्पस से हमेशा। उसके बाद ये हो गया आपका आध्यात्मिक लेवल, फिर उसके नीचे आपका बौद्धिक लेवल। आपको एनर्जी बिल्ड होती है जब आप इंटेलिजेंस के साथ काम कर रहे होते हो, यानी कि ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा रहती है, तो ज्ञानी व्यक्ति में वो एनर्जी मेंटेन रहेगी, गिरेगी नहीं। फिर उसके और नीचे आते हैं, वो होता है मानसिक लेवल। आप मेंटल फीड अपने आप को गलत मत दो तो आपका एनर्जी बना रहेगा। मैंने क्या बोला, मैं एवरेज आदमी के साथ नहीं रहूँगा, अकेले रह लूँगा चलेगा, पर एवरेज आदमी के साथ नहीं रहूँगा। मेंटल फीड गलत नहीं होने दूंगा, मेंटल डाइट गलत नहीं होने दूंगा, mental input, mental sources, mental reference points गलत नहीं होने दूंगा। फिर उसके और नीचे आते हैं शारीरिक लेवल। आपकी डाइट से आपकी एनर्जी बिल्ड होती है। शारीरिक, तो शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, आध्यात्मिक। शारीरिक स्तर पे आप अपने आप को कैसे स्टेबल रखते हो? जब आप अपनी डाइट ऐसी लेते हो जिसमें आपके इंटेस्टाइन्स को पचाने में ताकत ना लगानी पड़े, आपके पास ताकत बनी रहे। कार्ब्स खाओगे आप बहुत ज़्यादा, पराठा खाओ, शाही पनीर अच्छा पराठा खाओ आप, पेट को पचाने में ताकत लेगी, आपको नींद आएगी। कार्ब लेते आपको नींद आएगी, थकान फील होगी, आप एकदम वीक फील करोगे। लेकिन आपने क्या किया, ज़्यादा सूप्स लिया, सैलेड लिए आपने, आपने थोड़े कार्ब्स को कम किया, फैट कम किया, थोड़ा प्रोटीन ओरिएंटेड वेजिटेरियन डाइट लिया जिसको पचाने में तकलीफ नहीं आएगी, है ना। और नहीं आएगी तो आपके बॉडी में एनर्जी रहेगी, आंखों में, मन में, बुद्धि में, सब में आपके पास बहुत एनर्जी रहेगी। मैं फुटबॉल खेलता हूँ, भागता हूँ, दौड़ता हूँ, जिम में वर्कआउट करता हूँ, प्राणायाम करता हूँ, योगा करता हूँ, चैंटिंग करता हूँ, ये सब करने और दिन भर ऑफिस में काम करना, ये सब करने का एनर्जी ये चार लेवल से बनता है। चारों लेवल में आपका फीड ठीक होना चाहिए, आध्यात्मिक फीड, बौद्धिक फीड, मानसिक फीड और शारीरिक फीड।
ओके, आपने एक समय पर अपना वज़न काफ़ी कम किया था, रिसेंटली हल्का सा गेन दिख रहा है, लेकिन आपसे बात करते हुए पता चला, कोई डायरेक्शन दो ना, मैं खुद भी बहुत परेशान हूँ।
हाँ, तीन चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं जो मैंने प्रैक्टिस किया, मैं वही शेयर कर रहा हूँ। एक कि अगर आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं, अगर आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम नहीं है और H B A one C controlled है आपका, विच इज़ शुगर लेवल्स, वो कंट्रोल्ड है, तो आप फ्रीक्वेंसी ऑफ मील बढ़ा दीजिए, क्वांटिटी ऑफ मील घटा दीजिए।
नहीं,
यानी कि अपने बर्तनों में से प्लेटें हटा दीजिए सारी, केवल कटोरी में खाइए। एक कटोरी लिया, खा, खा लिया, जितनी देर में वो, वो आपको भूख लगेगी ना, वो पच के ख़त्म हो चुका होगा, फैट में कन्वर्ट होने का मौका ही नहीं मिलेगा। आपकी डाइट है एक्स, आप खा लेते हो टू एक्स, तो जो एक्स्ट्रा वन एक्स आपने लिया है वो फैट में कन्वर्ट होता है। आपकी डाइट है एक्स, आपने खा लिया X by two, fifty percent of what your diet is, या twenty five percent of what your, दोबारा जल्दी भूख लग जाएगी आपको, क्योंकि जठराग्नि उसको फट से खा जाएगी, पचा लेगी, वो, वो फ्यूल में यूज़ कर लेगी और वो फैट में कन्वर्ट नहीं होगा। फ्यूल में जाने दो, फैट में मत जाने दो। तो स्टेप वन, अपने पोर्शन साइज को बहुत छोटा कर दो। मैनेज नहीं होएगा, बिल्कुल नहीं होएगा। ankit avasthi जी भूख लगेगी, बार बार लगेगी, रात को एक बजे उठ जाओगे, भूख लगेगी, कोई बात नहीं, एक कटोरी खा लो, एक कटोरी खा लो, थोड़ा खा लो, दिन में आठ बार ले लो। एक कप सूप ले लिया, फिर एक फ्रूट खा लिया, फिर आपने कुछ मिलेट्स ले लिए, मिलेट्स कॉम्प्लेक्स कार्ब है, कॉम्प्लेक्स कार्ब अच्छा रहता है, वो स्पाइक नहीं देता इंसुलिन को। आपने कुछ प्रोटीन के लिए कुछ आइटम खा लिया, वेजिटेरियन सोर्स चलता है, क्योंकि इंसान का शरीर वेजिटेरियन सोर्स को आसानी से पचा सकता है। दूसरा कि जो भी आप खा रहे हैं वो ध्यान रखिए कि बहुत चबा चबा के खाइए, बहुत चबा चबा के खाइए आपका। लेकिन आप कहते हैं अरे मेरे को ये सब नहीं चलता, मेरे को तो नूडल्स खाने में मज़ा आता है, मेरे को चाउमीन खानी है, है ना। आपको अगर चाउमीन भी खानी है, पास्ता भी खाना है, एक तो पोर्शन कम कर दो, दूसरा उसे कॉम्प्लेक्स कार्ब करने के लिए या उसको ईजी करने के लिए उसमें सैलेड का पोर्शन बढ़ा दो, चाहे आप सॉसेज यूज़ कर लो नूडल्स की, तो सैलेड में भी सॉस का टेस्ट आ जाएगा। इस क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे मैं, अगर एक ट्रेन का ट्रैक है, रेलवे का ट्रैक है, उस पर राजधानी को पहले भेजना चाहिए या मालगाड़ी को?
मैं राजधानी प्रेफर करूँगा क्योंकि जो लोग बैठे हैं उनका समय बहुत कीमती है।
और अगर वास्तव में मालगाड़ी पहले भेज दी तो राजधानी अटक जाएगी, मालगाड़ी बहुत धीरे चलेगी। आंसर ठीक है आपका, राजधानी निकल जान दो, मालगाड़ी आराम से आएगी। इसी को हम प्रिंसिपल को यूज़ करें तो आप राजधानी का इंजन मालगाड़ी के डब्बों को दे दो। राजधानी क्या है? सैलेड्स, वो फट से निकल जाते हैं, इंटेस्टाइन में रुकेंगे नहीं, क्लीन कर देंगे, हार्पिक की तरह काम करेंगे। आपके टॉयलेट की सीट में जितना मलमूत्र चिपका हुआ था अंदर, जो इंटेस्टाइन में चिपका रह गया साइडों के अंदर, वो हार्पिक की तरह काम करेगा सैलेड। सैलेड लो ज़्यादा, और मालगाड़ी क्या है? नूडल्स, चाउमीन, ज़्यादा सैलेड डाल दो नूडल में, और वही सॉसेस जो है ना, जैसे टेस्ट आ रहा था नूडल में, वो सैलेड के अंदर भी आ जाएगा। तो नूडल्स भी आपके एकदम मालगाड़ी नहीं, राजधानी की तरह फर्र से साफ होकर निकल जाएगा बॉडी में। तो ये हो गया आपका दूसरा स्टेप।
जी।
तीसरा स्टेप हो गया कि आप जो है, मैंने बताया था आपको, धीरे धीरे खाओ।
खाने को पियो, पीने को खाओ। खाने को पियो मतलब बत्तीस बार चालीस बार चबा लो, पानी बन के निकले अंदर। और पीने को खाओ मतलब इतना धीरे धीरे पियो जैसे आप खाना खा रहे हो। So this will help you lot. तो अगर ये आपने किए तीन चीज़ें कि आपने डाइट लो कैलोरी लिया, राइट डाइट लिया, second portion size cut down किया, और तीसरा आराम आराम से खाइए।
पीने से याद आया, क्या कभी आपने अल्कोहल लिया है?
बचपन में लिया था, अभी तो अल्कोहल का एक वीडियो वायरल हुआ था, तब मैं बीमार था, मेरा फिट टू फ्लाई का सर्टिफिकेट था मेरे पास, उसको हमने फिर मैं जब हॉस्पिटल में था क्लैरिफिकेशन भी दिया था, हमने एक वीडियो भी बनाया था, जिसने वीडियो डाला था उसने डिलीट भी कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
पर सोशल मीडिया में मज़ा आता है लोगों को, वो पीते हुए नहीं देख रहे, वो गिरते हुए देख रहे हैं कि तब व्हील चेयर पे है, बाहर से व्हील चेयर पे है, तो बाहर कहाँ पे एयरपोर्ट के, एयरपोर्ट के बाहर कहाँ पे, जहाँ पहला सिक्योरिटी गार्ड होता है।
हम्म जहाँ पे हम्म
अब आप व्हील चेयर पे है, अगर आपने पी रखी है तो आपको वो रोक देगा, पी रखी है तो बोर्डिंग पास वाला रोक देगा, पी रखी है तो सिक्योरिटी वाला रोक देगा, पी रखी है तो आपको फ्लाइट चढ़ने से रोक देगा। चार चेक पॉइंट्स हो गए ना आपके, चार जगह चेक होता है, बाहर बोर्डिंग पास, सिक्योरिटी और फ्लाइट की बोर्डिंग, चार जगह चेक पॉइंट होते हैं, चारों जगह से हम निकल गए।
हम्म
लेकिन क्या हुआ, व्हील चेयर पे जा रहे हैं, तबीयत ख़राब है, उस समय मेरे को निमोनिया था, तो इकतीस मार्च से लेके पाँच अप्रैल तक मैं हॉस्पिटल में था और एक सौ पाँच बुखार था। और उसके बाद पाँच अप्रैल को रिकवर करके मैं स्टेडियम में भी आया, इवेंट में आया, बीमारी में इवेंट किया, क्योंकि हज़ारों लोग आए थे तालकटोरा स्टेडियम में। फिफ्थ अप्रैल मेरा बर्थडे था, हज़ारों लोग आए थे तालकटोरा स्टेडियम में। अब उनको कोई मतलब नहीं है आपसे कि आप बीमार हो कि नहीं हो, हम यहाँ पहुँचे हैं तो आप हमारे को हाई एनर्जी में मिलने चाहिए। तो भगवान का आशीर्वाद रहा, मैं रिकवर कर पाया, सही टाइम पर रिकवर किया, नहीं तो बड़ा इंसल्टिंग हो जाता कि इतने सारे लोग आ गए स्टेडियम में और मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैं नहीं पहुँच पाया। तो
वो टाइम ख़राब आता है ना सर, तो एक साथ आता है। लेकिन एक बार आपने मुझे एक ज़िक्र दिया था कि आपको बागेश्वर धाम ने एक बार बताया था, क्या कभी इसका ज़िक्र करेंगे ऑन कैमरा?
नहीं नहीं, हाँ बताया था, और आ, मैं इसका जिक्र कर चुका हूँ पहले ऑन कैमरा, पर जिनका नाम उन्होंने बताया था अब उनके बारे में जब मुझे बात ही नहीं करनी तो मैंने हटा ही दिया सब कुछ।
ओके ओके ओके।
तो हाँ ये बात सही है, बागेश्वर महाराज ने पहले ही बता दिया था हमारे को सब कुछ, उन्होंने हमें जून में बता दिया था कि दिसंबर में ऐसा ऐसा होगा सब कुछ, ये सारे क्राइसिस आएंगे, ये सब आएगा, मौत के मुंह में जाओगे। इसको एस्ट्रोलॉजी में बोलते हैं मार्केश योग, मृत्यु का योग, जो मृत्यु तुल्य होता है। तो मृत्यु तुल्य मतलब आप मृत्यु से बाहर निकल के आओगे। तो वही हुआ, वो मृत्यु से भी ज़्यादा ख़राब था एक तरह से, पर उससे बाहर निकल के आए। तो उन्होंने बोला, उस दिन वो दुबई में थे, स्टेज पे हम लोग साथ ही स्टेज शेयर कर रहे थे, तो उन्होंने बोला कि आप मृत मौत के मुंह से निकल करके आए हो, अब आपका अच्छा समय है बहुत। तो समय ख़राब भी आता है, अच्छा भी आता है। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, आप कैसे, मैं बताया कि डिफ़िकल्ट सिचुएशन के अंदर आप positive constructive alternate engagement build करते हो। जितना positive constructive alternate engagement build करते हो which is towards goal statement, तो आप रिकवर कर पाते हो। नहीं तो क्या होगा, आप रिटायर करोगे या रीट्राई करोगे, चॉइस आपकी है।
हाल ही में एक वीडियो वायरल है हनी सिंह का, जिसमें वो जिक्र कर रहे हैं अपनी लिकर हैबिट्स को लेकर। उन्होंने काफ़ी बुरा समय लिकर की वजह से देखा और भी नशों की वजह से देखा, लेकिन फिर जब उनसे पूछा गया कि आप अभी भी लेते हो, बोले नहीं लेता, लेकिन फिर वो लाइन में बोलते हैं हाँ अभी दो बियर ली थी। आपकी नज़र में यूथ के लिए नशा क्या मैसेज है?
देखिए, मैं एक बात समझाता हूँ आपको कि हो सकता है कि टेम्परली किसी से कोई गलती हो जाए, संगत में हो जाए, तकलीफ में हो जाए, कुछ गलती हो जाए, पर नशा जो है ना, ये एक डाउनवर्ड इंटेग्रिटी सिंड्रोम की तरह है। ये ऐसा होता है कि आप धीरे धीरे नहीं छोड़ सकते, आपको फट से छोड़ना पड़ेगा, कभी भी छोड़ना है। किसी को भी देखोगे उसने सिगरेट या नॉनवेज या कोई भी चीज़ फट से छोड़ी होगी, धीरे धीरे कोई नहीं छोड़ता। क्योंकि आपने एक बार ही बोला कि मैं नब्बे परसेंट सुधर गया हूँ, कितना सुधर गया हूँ?
हम्म, नब्बे परसेंट।
बस दस परसेंट नहीं सुधरा, नब्बे परसेंट सुधर गया हूँ। तो अगली बार आप नब्बे नहीं रहोगे ankit avasthi जी, नब्बे का नब्बे रह जाओगे, एट्टी वन हो जाओगे। अगली बार एट्टी वन का एट्टी वन रह जाओगे, एट्टी वन पे नहीं रहोगे। You will do only eighty one percent of eighty one percent, आप सिक्सटी फोर पे आ जाओ, फिर सिक्सटी फोर ऑफ सिक्सटी फोर पे आ जाओगे, तो गिरते जाओगे। पर अगर मान लो हनी सिंह ने किया, कुछ भी किया, लोग उसको आज भी जज कर रहे हैं और आप आज भी उनकी चर्चा कर रहे हो, उनकी गलत चीज़ की। आपको भी चेक करो ना, आप उनकी अच्छी चीज़ को नहीं याद करोगे, आप उनकी गलती को याद करोगे। आप और आपके जैसे सारे लोग सब एक जैसे ही हैं, बहुत आसानी से किसी की भी गलती को पकड़ के उसको एक्स्ट्रापोलेट करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे। But we got to train ourselves to see things better than they are, है ना। What Honey Singh has contributed उसको सब भूल जाएंगे और उसकी उस गलती को याद करेंगे कि उसने कुछ गलत किया। आपने पूछा मैसेज क्या है, मैसेज ये है कि आप कोई भी बुरी आदत को धीरे धीरे नहीं छोड़ पाओगे। जब छोड़ना हो कोल्ड टर्की ठक और आप बाहर आ जाओगे।
ओके,
वेट मत करो कुछ भी। मैंने कितनी बार स्टेडियम में पूछा, कितने लोगों से, इवेंट्स में पूछा कि कौन ऐसा था जो बीस तीस चालीस सिगरेट रोज़ पीता था, आपने धीरे धीरे छोड़ी कि अचानक छोड़ी? बोले अचानक छोड़ी, एक बार में छोड़ी। कौन ऐसा था जो रोज़ नॉनवेज खाता था, अब नहीं खाता? धीरे धीरे छोड़ा कि अचानक छोड़ा? एक दिन ऐसा कुछ हो गया अचानक छोड़ दिया। धीरे धीरे कुछ नहीं होता। तो आपको जो करना है, आपको फिर आपको बहुत स्ट्रांग डिसीजन लेना पड़ेगा। क्या होगा, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, आप मान लो चरस लेते हो, गांजा लेते हो, कोई भी अल्कोहल लेते हो, कुछ भी लेते हो, नॉनवेज का, चार पाँच दिन तकलीफ आएगी, छठे सातवें दिन आप ठीक हो जाओगे। उसको टॉलरेट करना सीखो हे अर्जुन, तांत्रिक शस्व भारत। जब उसको टॉलरेट करने की क्षमता आएगी तो आपको समझ में आएगा। लेकिन ये वास्तविकता ankit avasthi जी, लोग आपको जज करेंगे। मुझे नहीं पता आपने हनी सिंह का क्वेश्चन क्यों पूछा, पर आपने पूछ लिया। तो मैं ये मैं ये मैं ये देखता हूँ, यू नहीं ankit avasthi ji, you are a reflection of your audience, और क्योंकि आपकी ऑडियंस जैसा सोचती है वैसे ही आप सोच रहे हैं, और आप ऑडियंस की तरफ से पूछ रहे हैं, यूथ की तरफ से पूछ रहे हैं, आपने भी रिकन्फर्म किया।
यूथ के मैसेज के लिए, क्योंकि आपसे बहुत सारा यूथ कनेक्टेड है।
ये होता है कि लोग रेफरेंस पॉइंट में हमेशा, अब अब ऐसा केवल उनके साथ नहीं, अगर वो उसका कमबैक हुआ हनी सिंह का, आज आप, आज हम देख रहे हैं, क्योंकि हनी सिंह के एक सेक्रेटरी थे, उन्होंने मेरे साथ भी काम किया है। हनी सिंह के सेक्रेटरी जब हनी सिंह का करियर डूब गया था और उनको वो नशे में चले गए थे, तो उनके सारे एम्प्लॉयज़ उनको छोड़ के चले गए। तो उनका एक सेक्रेटरी, सेक्रेटरी हुआ करता था प्रियांक, प्रियांक भारद्वाज, नोएडा में रहता था, हनी सिंह भी नोएडा में रहते थे। वो आ, मेरे पास अप्लाई करने आ गए। तो एक तरह से सिमिलर प्रोफाइल था कि वो भी एक सेलिब्रिटी, ये भी सेलिब्रिटी, हम अलग फील्ड में, वो अलग फील्ड में। तो प्रियांक ने मुझे बताया कि ऐसा ही होता है कि सर आज वो तकलीफ़ में है, पर जब उन्होंने सबके लिए किया वो उनको किसी को याद नहीं। आज हनी सिंह का कमबैक हो गया, people will still not appreciate as much as they will still pick up. भाई for example I tell you, जब मैं आपसे बता, बात बता रहा था कि विवेक ओबरॉय की गलती क्या थी, उनकी तो कोई गलती नहीं थी ना, क्या गलती थी उनकी? उन्होंने किसी के साथ गलत किया था क्या अभी? लेकिन जो व्यक्ति पावरफुल था वहाँ पे कौन, सलमान खान, उन्होंने उनका बायकॉट किया, भयंकर बायकॉट किया। क्या गलती थी विवेक ओबरॉय की, आप बताओ? कोई नहीं बता पाएगा कि ये गलत किया उन्होंने, किसी ने कुछ नहीं प्रूव किया कि ये गलत हो गया, पर सलमान खान ने बायकॉट किया हुआ, उनको आज भी लोग याद करते हैं उसको। So what we need to do is अपने रेफरेंस पॉइंट्स हम लोग जैसे जैसे अच्छे करते हैं तो हम अच्छी चीज़ों को निकालते हैं। और आपको अगर अपने लिए सोचना है तो अपने लिए है कि आपका आज इस वीडियो से एक फ़ायदा होना चाहिए, अगर डिसीजन लेना हो कोई तो अपने आप को हैप्पी बर्थडे बोलना चाहिए जिस दिन ये वीडियो रिलीज़ हो रहा है, और बोलना चाहिए कि आज मेरा पुनर्जन्म हो रहा है, क्योंकि आज से मैं ये एक बड़ी अपनी गलती छोड़ने वाला हूँ। ठक ऐसा करके फट से रील काटा, पुनर्जन्म होना चाहिए, आज से मैं दोबारा जन्म लूँगा। अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो ये वैल्यू होना चाहिए कि मैं अपने आप से पूछूं कि मेरे अंदर कौन सी एक चीज़ है जिसने मुझे आगे बढ़ने से रोक रखा है। ठक आज तो काटा, ओवर। और मैं मेमोरी से नहीं जीऊँगा कि मैंने पहले क्या गलती किया मुझसे, आज क्या एक बड़ा चेंज लेके आएंगे। और अगर हो सके इस कमेंट बॉक्स में आप टाइप करना चाहते हैं, हो सके अपने पास कहीं लिखना चाहते हैं, हो सके अपने पर्सनल अपने आप को मैसेज करना चाहते हैं, करिए। Take that decision which is stopping you from your growth.
आपने आज सर का जो वीडियो सुना, बहुत सी बातें आपके दिमाग में सकारात्मक रूप से आई होंगी। पहला कि कोई अगर आपको ज़बरदस्ती परेशान किए जा रहा है तो उससे निपटना कैसे है, जो पॉजिटिव माइंडसेट अप्रोच आपने बताई, लाइफ के लिए एक बहुत अपने आप में लर्निंग लेसन है। दूसरा, आपके व्यवहार में गीता और गीता कंठस्थ होना और उनको अपने लिए एज ए रेफरेंस यूज़ करना, जब मैं आज पर्सनली मिला तो मुझे वाकई में बहुत अच्छी अनुभूति हुई। इसी के साथ साथ आपने अपनी जो एनर्जी है वो केवल कैमरे पे नहीं, रियल लाइफ में भी बरकरार रखी हुई है। इनकी टीम पूरी एक परिवार की तरह यहाँ रहकर काम कर रही है। मुझे बहुत अच्छी अनुभूति आज आपके साथ हुई और संभवतया कैमरे पर आपका ये रूप जिसे आपने आज मेरे साथ साझा किया है, ये आज से पहले नहीं आया होगा।
धन्यवाद ankit जी।
इसी अपेक्षा से मैं आपके पास आया था और मुझे कुछ हद तक कामयाबी भी मिली है।
आपने कहा कि मेरी ऑडियंस मेरा रिफ्लेक्शन है। जी हाँ, मैं उस समाज से बिलोंग करता हूँ जो अपने से ऊपर लोगों से अपेक्षाएं रखते हैं और उन्हें अपना आदर्श मानक मानकर चलते हैं। आपने हमें बहुत सारे लंबे समय तक गाइडेंस दी हैं, मोटिवेशंस दिए हैं। आज भी जब हम कोई काम करने निकलते हैं तो आपके कुछ वो वीडियोस जिनमें आप बिजनेस करना सिखाते हैं, स्ट्रेटजी कैसे बनानी है, ये सब हमने भी देखा है। और निश्चित ही जब हम अपने से आगे वालों को सोशल मीडिया पर जिन्होंने अपनी पहचान बनाई है, उस समय पर इंटरनेट पर धूम मचाया जब इंटरनेट सस्ता नहीं था, ऐसी चीज़ों को जब देखते हैं तो आपसे हमारी अपेक्षा निश्चित ही बनती है। और जैसा मैंने आपसे कहा कि ऑडियंस के साथ किसी दिन बैठ के चर्चा भी करेंगे, लेकिन आज आपने बहुत से ऑडियंस के प्रश्नों के जवाब भी दिए हैं। मेरी इस सार्थक चर्चा के लिए आपका हृदय की असीम गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। अपना प्यार यूं ही बनाए रखें, ऐसे ही स्माइलिंग फेस रखें, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। Thank you so much.
धन्यवाद ankit avasthi जी और आपके सारे दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.